Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। Class 7th Geography का चैप्टर, चैप्टर है Human Environment Interactions, the tropical and sub tropical region. Chapter का नाम इतना बड़ा है, ऐसा लग रहा है पूरा का पूरा आंसर याद करना पड़ रहा है। लेकिन, लेकिन सुनो, ये चैप्टर जो है बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। आप बोलोगे सर हर चैप्टर में आप यही बोलते हैं, तो जी हाँ, हर चैप्टर इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि आपको कुछ अलग चीजें बताने वाला है, कुछ अलग नई चीजें सीखने वाले हैं हम, कुछ नए अलग कंसेप्ट्स को समझेंगे, बड़ा मजा आएगा। ठीक है, अब चैप्टर के नाम पे एक बार फिर से ध्यान देते हैं। देखो, दी Human Environment Interactions, पिछले चैप्टर में जो इससे पहले वाला चैप्टर था उस चैप्टर में हमने ह्यूमन एनवायरनमेंट के बारे में पढ़ा था। तो किस तरह से ह्यूमन बीइंग सेटल होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम कितना मददगार हुआ है, कम्युनिकेशन कैसे यूज किया जाता है, क्या कम्युनिकेशन है, ये सारी चीजें हमने पिछले चैप्टर में पढ़ी थी। अब यही लाइन में अगर हम ह्यूमन बीइंग्स को समझते हैं, ह्यूमन Geography को समझते हैं, तो ह्यूमन Geography में क्या हो रहा है? ह्यूमन Geography में हम जैसे देखें तो Human Environment Interactions, यानी कि ह्यूमन बीइंग्स के आजू बाजू उनका एनवायरनमेंट, ठीक है, मानते हो? अब ह्यूमन बीइंग्स के आजू बाजू जो एनवायरनमेंट है तो उस एनवायरनमेंट के साथ में वो कैसे इंटरैक्ट करते हैं, किस तरह से वो एनवायरनमेंट में अपने आप को सर्वाइव करने के लिए क्या मॉडिफिकेशंस लाते हैं, एनवायरनमेंट से क्या लेते हैं, एनवायरनमेंट को क्या देते हैं, ये सारा सब कुछ हम Human Environment Interactions में पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। फाइन। अब देखो क्या है, यहां पे स्पेसिफिकली चैप्टर में क्या दिया है, the tropical and sub tropical region. तो ये भी मैं आपको समझा देता हूं। अब आपको पता है, नहीं पता है तो अभी पता चल जाएगा। ये पूरा अर्थ है, ठीक है। अर्थ में क्या है, जीरो डिग्री होती है इक्वेटर। फाइन। अब जीरो डिग्री इक्वेटर होता है। अब इक्वेटर से ऊपर और नीचे, मैंने आपको अलग अलग जोन्स सिक्स क्लास में पढ़ के आए हो आप, ठीक है, अलग अलग जोन्स होते हैं। तो जैसे क्या होता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के बीच में क्या होता है, ट्रॉपिकल एरिया कहते हैं हम, ठीक है, ये ट्रॉपिकल एरिया हो गया। तो हम ये human inter, Human Environment Interaction जो है तो इस ट्रॉपिकल एरिया का समझेंगे, और सब ट्रॉपिकल रीजन मतलब क्या है, ट्रॉपिकल रीजन से ऊपर, ये सब ट्रॉपिकल रीजन का। तो देखो यहां पे क्या है, ये आपके पास में क्या है, अलग अलग जो वर्ल्ड Climate है तो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल दिया गया है। अगर आप ये पूरा बैंड देखेंगे, ठीक है, ये पूरा बैंड जो आप देखोगे तो wait a second, colour change करते हैं तब ज्यादा बेहतर समझ आएगा, ठीक है। अब देखो ये जो पूरा एक बैंड है, ठीक है, ये वाला जो पूरा बैंड दिख रहा है आपको डार्क कलर में दिख रहा है, डार्क ब्राउन कहना चाहो, रेड कहना चाहो, जो कलर कहना चाहो, ठीक है। ये क्या हो गया, ये ट्रॉपिकल रीजन हो गया, ठीक। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सनरेज डायरेक्ट आती है, जैसे सन है ना हमारा, तो यहाँ पे सनरेज डायरेक्ट आती है, बहुत ज्यादा गर्मी रहती है। तो ये यहाँ पे जो ह्यूमन बींग्स रहते हैं उन्हें क्या कहते हैं, ट्रॉपिकल एरिया में रहते हैं। तो जैसे इंडिया में ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मध्य प्रदेश से पास होता है 23 डिग्री, उसके नीचे का पार्ट, तो इंडिया में ट्रॉपिकल Climate भी है, ये ट्रॉपिकल एरिया है पूरा, क्लियर। और उसी के साथ साथ में सब ट्रॉपिकल क्या होता है, तो ट्रॉपिकल से थोड़ा सा ऊपर वाला जो बैंड रहता है, ठीक है, तो रिलेटिवली हम कह सकते हैं फाइव डिग्रीज, ठीक है। तो लगभग लगभग फाइव डिग्रीज में जो फ्लक्चुएटिंग एरिया रहता है, जहां पे जो Amount of solar insulation receive होती है वो वेरी करती है, ठीक है। तो ये सब ट्रॉपिकल एरिया हो गया। तो there are two areas, two climatic areas we can say, ठीक है, two climatic zones, tropical, sub tropical. तो ट्रॉपिकल तो बीच में एकदम इक्वेटर पे हो गया, तो एक बड़ा बैंड कवर कर लिया। सब ट्रॉपिकल वही चीज की tropic of Cancer, tropic of Capricorn के ऊपर नीचे plus minus five degrees, clear है। तो ये सब ट्रॉपिकल हो गया। अब हम क्या करने वाले हैं, तो इतना जो एरिया है पूरा, ये वाला पूरा एरिया ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल कहलाएगा, मतलब यहां पे सोलर इंसुलेशन क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। आ गया समझ में, सोलर इंसुलेशन ज्यादा रहेगी, हीट ज्यादा रहेगी। तो अब हम ये ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल इसे पढ़ने वाले हैं। इस पूरे के पूरे चैप्टर को हम, पूरे चैप्टर में हम क्या देखेंगे कि इन एरियाज में जो लोग रहते हैं वो किस तरह से इंटरेक्ट करते हैं, मतलब नेचर के साथ में उनका जो इन्वायरमेंट है, उनके आजू बाजू क्या चीजें हैं क्या नहीं है, वो सारा सब कुछ हम समझने वाले हैं। अब देखो तो एग्जाम्पल भी चाहिए रहेंगे हमें, ऐसा तो नहीं है कि हवा में सारी चीजें समझ लेंगे। तो हमारे पास में एग्जाम्पल क्या रहेगा यहाँ पे, वो देखो तो life in the Amazon basin and life in the Ganga Brahmaputra basin. तो अमेज़न बेसिन और गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन के पर्सपेक्टिव से पढ़ेंगे, ये देख लो एक बार फिर से। तो यहां पे क्या है, अमेज़न बेसिन ये हो गया, तो ये ट्रॉपिकल एरिया का पार्ट हो गया, और गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन जो है तो ये गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन हो गया मान लो, ठीक है। तो ये सब ट्रॉपिकल। तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि चैप्टर क्या है भैया, पूरा चैप्टर के मतलब चैप्टर में किस किस चीज के बारे में हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो Human Environment Interactions, ठीक, क्या है Human Environment Interactions में भी the tropical and sub tropical region. तो मैंने आपको ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन समझा दिए। यहां देखो तो ट्रॉपिकल के लिए हम अमेज़न बेसिन पढ़ेंगे, अमेज़न रिवर पे, ठीक है, और गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन पढ़ेंगे जो इंडिया में है, गंगा और ब्रह्मपुत्रा रिवर का। तो इन दोनों एग्जांपल्स के थ्रू हम इन दोनों रिवर्स के आजू बाजू किस तरह से लोग रह रहे हैं, एक ट्रॉपिकल एक सब ट्रॉपिकल एरिया में है, क्लाइमेटिक जोन में है, तो वो सारी चीजें आपको क्या हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। आया समझ में? देखो आपको पता है कि हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं तो जो पहला वीडियो लेक्चर होता है वो क्या होता है, वो एक थीमेटिक वीडियो लेक्चर होता है जिसमें मैं आपको समझाता हूं कि चैप्टर की थीम क्या है, हम चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। वही चीज मैंने आपको इस वीडियो लेक्चर में बताने की कोशिश की है। क्लियर है? I hope आपको समझ में आई है। अब, अब देखो चैप्टर अगर आपका स्टार्ट होता है तो यहाँ पे एक स्टोरी दी गई है रेणुका की। रेणुका कौन है मैं भी नहीं जानता हूं, आप भी नहीं जानते, एक फ्रिक्शनल कैरेक्टर है, ठीक है, बुक में जो दी गई है। तो रेणुका के जो अंकल हैं तो वो क्या है, वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर हैं। तो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर हैं तो वो क्या करते हैं, फोटोज खींच के लाते हैं बहुत सारी, क्लियर। और रेणुका जो है तो रेणुका बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड है उनके द्वारा खींची गई फोटोज में, तो वो एक फोटो दिखाते हैं रेणुका को, ठीक है। अब इसमें आप देखते हैं तो इसमें क्या है, अलग अलग लोग हैं, अलग दिखने वाले, ठीक है, अलग, अ, कल्चर को फॉलो करने वाले, कोई ड्राई रीजन्स में रहते हैं, कोई कोई कहां पे रहता है जहां पे बहुत बारिश होती है, सारी चीजें, ठीक है। तो रेणुका बहुत क्यूरियस है उस चीज को लेके कि आ, मुझे और जानना है वर्ल्ड के बारे में, क्योंकि वर्ल्ड में आप देखोगे तो कितने सारे अलग-अलग लोग हैं, अलग-अलग कल्चर है, अलग-अलग कस्टम्स है, सारी चीजें हैं। और इस बीच में क्या हो रहा है, इस बीच में अगर आप देखोगे तो सबका रहने का तरीका अलग है, सबका कपड़े पहनने का तरीका अलग है, सबका खाने का तरीका अलग है। तो रेणुका क्या जानना चाहती है कि किस किस प्रकार के लोग हैं। तो जो श्रीकांत अंकल है वो समझाते हैं कि कैसे ये लोग अलग हो सकते हैं, लेकिन सब क्या करते हैं कि अपने एनवायरनमेंट के साथ में इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये कहानी मतलब स्टार्ट करने का एक वो है, आपको एक थोड़ा सा क्या दे दिया, एक नैरेटिव दे दिया कि हाँ किस तरह से हम देखते हैं कि वर्ल्ड में कितनी डाइवर्सिटी है। अब उस डाइवर्सिटी को जब समझने की बात आती है, तो डाइवर्सिटी को जब समझने की बात आती है, ठीक है, now relate the story with the chapters heading, ठीक है, चैप्टर की हेडिंग के साथ में रिलेट करो। हेडिंग क्या है कि ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल, दिखती बात है। तो जो जो लोग ट्रॉपिकल एरियाज में रह रहे होंगे, अंकल की फोटो के हिसाब से डाइवर्सिटी है, तो वैसे ही हम देखेंगे कि ट्रॉपिकल एरिया में रहने वाले लोगों का अलग रहना सहना सारी चीजें होगी। वैसे ही सब ट्रॉपिकल रीजन्स में जो लोग रहते होंगे उनका अलग रहने का तरीका, सारी चीजें रहती होगी। तो अब उन्हीं थीम्स के आजू बाजू हम क्या करने वाले हैं, चीजों को समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं कि कैसे क्या होता है। क्लियर? इस चैप्टर मतलब इस चैप्टर में जो बेसिक टॉपिक्स कवर होने वाले हैं वो क्या-क्या होने वाले हैं। Life in the Amazon basin, तो जैसे मैंने बताया ट्रॉपिकल एरिया में हम अमेज़न बेसिन के बारे में पढ़ेंगे, यहाँ का Climate समझेंगे, यहाँ पे आ, मतलब इसको क्यों रेन फॉरेस्ट कहा जाता है, रेन फॉरेस्ट एरिया कहा जाता है, रेन फॉरेस्ट जोन कहा जाता है, ठीक है, वो समझेंगे। People of the rain forest और यहाँ पे लोगों का रहने का तरीका कैसा है, ये तीन टॉपिक हो जाएंगे। फिर वैसे ही गंगा ब्रह्मपुत्रा में हम देखेंगे कि यहाँ Climate कैसा है, लोग कैसे रहते हैं, वाइल्ड लाइफ क्या है, ये सारी चीजें क्लियर है। तो ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल रीजन को तो समझ चुके हो आप कि हाँ ये ट्रॉपिकल एरिया में आता है, सब ट्रॉपिकल एरिया में। वहां के जो लोग हैं उन्हें समझने के लिए हम दो बेसिन समझेंगे। बेसिन क्या होता है ये भी बता देता हूं, चलो मैं। तो जैसे क्या है, ये है साउथ अमेरिका आपका, क्लियर। अब ये साउथ अमेरिका है तो ये वाला कंट्री जो यहाँ पे आपका ये ब्राजील है, क्लियर। अब ये ब्राजील में क्या हो रहा है कि एक नदी है अमेज़न रिवर, तो अमेज़न रिवर वर्ल्ड की लार्जेस्ट रिवर है, लॉन्गेस्ट नहीं लार्जेस्ट, मतलब बहुत बड़ी रिवर है, बड़ी रिवर है। तो इसमें क्या है कि यहाँ पे लोगों का क्या रहना सहना है पूरा, ये, ये जो ये वाला जो पूरा एरिया जो रिवर कवर करती है इसे अमेज़न बेसिन कहा जाता है। तो यहाँ पे लोगों का रहना सहना, ठीक है, वहां का Climate, ये सारी चीजें समझेंगे। और सिमिलरली हम गंगा ब्रह्मपुत्रा के लिए, तो हमारी गंगा रिवर है, ठीक, गंगा रिवर कहाँ है हमारी, तो गंगा रिवर है हमारी, आ, ये देखो, क्लियर है। तो ये यहाँ पे गंगा रिवर है, यहाँ पे ब्रह्मपुत्रा रिवर है, तो ये गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन जो है, तो यहाँ पे हम गंगा ब्रह्मपुत्रा का देखेंगे कि गंगा ब्रह्मपुत्रा में कैसा Climate है, लोग कैसे रहते हैं, सारी चीजें क्लियर है। और इसी के आजू बाजू हमारा पूरा चैप्टर क्या करने वाला, रिवॉल्व करने वाला, हमारी थीम भी यही है, tropical and sub tropical regions. फिर Do You Know फैक्ट्स जितने भी हैं इस चैप्टर में उन सभी को डिस्कस करेंगे और लास्ट में NCERT सोल्यूशन। ये सारे टॉपिक्स हम इस Video लेक्चर में, मतलब इस पूरे के पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। इस Video लेक्चर में मैंने आपको एक बेसिक थीम समझा दी कि चैप्टर किस बारे में है। I hope चीजें समझ में आई है आपको। फाइन, किसी प्रकार के डाउट हैं feel free to ask in comment section. Next video lecture से टॉपिक स्टार्ट करेंगे हम। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains.
इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम पढ़ेंगे life in the Amazon basin. Amazon basin में लाइफ किस तरह की है वो पढ़ने वाले हैं। सवाल ये आता है पहले कि क्यों पढ़ेंगे। देखिए जो हमारा चैप्टर है वो हमने पिछले Video में मैंने आपको बेसिक इंट्रोडक्शन बताया है कि हम चैप्टर में क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। अब चैप्टर का अगर नाम देखते हैं आप, Human Environment Interactions, उसमें क्या है? The tropical and sub tropical region. अब the tropical and sub tropical region जब बोल रहे हैं तो ट्रॉपिकल रीजन जो है तो उसमें हम क्या पढ़ने वाले हैं, उसमें हम पढ़ेंगे अमेज़न बेसिन के बारे में। सबसे पहली चीज अमेज़न क्या है, अगर देखो जिन लोगों ने पिछला Video लेक्चर नहीं देखा तो उन्हें अभी भी डाउट होगा। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि अमेज़न का मतलब ये ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी जो है अमेज़न वो है, तो जी हाँ बिल्कुल गलत सोचा है आपने, ठीक है, बिल्कुल गलत सोचा है। अमेज़न का मतलब ये नहीं, अमेज़न यहाँ पर रिवर है और उस रिवर का नाम है अमेज़न। उस रिवर का जो पूरा ड्रेनेज बेसिन है वो ड्रेनेज बेसिन कहलाता है अमेज़न बेसिन। मतलब जहां जहां वो रिवर फैली हुई है, रिवर की ट्रिब्यूटरी, डिस्ट्रीब्यूटरी, सारी चीजें मिलके क्या बनाती है, अमेज़न बेसिन बनाती है। आगे समझ में? अब देखिए क्या है, अब यहां पे आपको समझना है चीजों को। ये रिवर है मान लो, क्लियर, ये हमारी अमेज़न रिवर है, मतलब नदियां तो सबकी होती है ना, तो हमारी बोल सकते हैं हम। अब क्या है यहां पे देखो, the river Amazon flows through equatorial region, ये चीज क्या है इसे समझो। तो लगभग लगभग जैसे ये यहां पे है जीरो डिग्री, वर्ल्ड मैप है, जैसे ये वर्ल्ड है पूरा, ठीक है, तो ग्लोब में ये जीरो डिग्री होता है ना, तो ये यहाँ पे कहीं सिचुएटेड है अमेज़न, साउथ अमेरिका इस तरह से, ठीक है। ये जीरो डिग्री एकदम एग्जैक्ट मैंने आपको बता दिया, ये जीरो डिग्री है। अब जीरो डिग्री इक्वेटर होता है और इक्वेटर से टेन डिग्रीज इधर चले जाओ, क्लियर, चलो ये टेन डिग्री यहां तक ले लो, टेन डिग्रीज इधर चले जाओ, तो इतने एरिया में क्या है, पूरा अमेज़न बेसिन फैला हुआ है। अब ये क्योंकि इक्वेटर पे है तो इक्वेटर पे बारिश ज्यादा होती है, क्यों? क्योंकि देखो इक्वेटर पे, ये इक्वेटर है, इक्वेटर पे क्या होता है, सनरेज डायरेक्ट रहती है, डायरेक्ट सनरेज के कारण ज्यादा इवापोरेशन, ज्यादा इवापोरेशन तो ज्यादा प्रेसिपिटेशन, और जब ज्यादा प्रेसिपिटेशन होगी तो यहां क्या होता है कि बहुत घना जंगल बन गया, ठीक है, घना जंगल बन गया और रिवर्स ओरिजिनेट होके जाने लगी यहां से, तो पानी और कंटिन्यूअसली मिलने लगा। अब रिवर का पानी ऊपर से इक्वेटर पे है, इस कारण से पानी, और इतना पानी तो फिर पेड़ भी बहुत सारे, तो बहुत डेंस फॉरेस्ट बना हुआ है, ठीक है। उस सेंस में क्या बन जाता है, यहाँ पे एक डेंस फॉरेस्ट बनता है जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट कहलाता है, ठीक है। आगे पढ़ेंगे हम क्यों रेन फॉरेस्ट बोलते हैं, बाकी अभी मैं आपको जो बेसिक आपका ये जो टॉपिक है इसमें जो जो कंटेंट दिया है वो समझा देता हूं, क्लियर है। तो ये यहां पे अमेज़न बेसिन लाई करता है, ये क्लियर हो गया। Equatorial, the river Amazon flows through equatorial region. Equatorial क्या है समझ में आ गया ना, इक्वेटर से दस डिग्री ऊपर दस डिग्री नीचे का जो एरिया है। अब देखो ये डिग्री विग्री में अगर कंफ्यूजन हो रहा है ना, तो क्योंकि मैं प्रिज्यूम करके चल रहा हूं कि आप सिक्स्थ क्लास में सब कुछ पढ़ के आए हैं, क्योंकि ये पढ़ाया मैंने तो इस बार, ठीक है। तो अगर आपने नहीं देखा है, नहीं पता है आपको, तो आप Video लेक्चर देख सकते हो सिक्स्थ क्लास के, पता है तो बहुत बढ़िया बात है, क्लियर। देखो टेंशन नहीं लेना है, जहां नहीं बन रही है चीजें तो कोशिश करो कि कहां से हम पता कर सकते हैं, जानो समझो, बेसिक्स समझ जाओगे सारी चीजें। अगर सिक्स्थ क्लास में नहीं पढ़ा अच्छे से Geography तो अभी पढ़ लो, अभी लेट नहीं हुए। नाइन्थ में जाके पछताने से अच्छा क्या है कि अभी समझ नहीं आ रहा तो सिक्स्थ के भी Video लेक्चर देख लो, आगे समझ में, ठीक। अब देखो क्या है, it flows From the mountains to the west and reaches the Atlantic Ocean to the east. ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अधिकतर लोग क्या सोचते हैं कि रिवर है, यहां समुद्र है तो रिवर यहां से कहीं से निकलती होगी, ऐसी आती होगी, मतलब हम रिवर का डायरेक्शन वेस्ट फ्लोइंग रिवर समझ लेते हैं कि रिवर इस डायरेक्शन में बहती होगी, लेकिन यही गलती कर देते हैं। बहुत सारे बच्चों को कंफ्यूजन रहता है, बच्चों को छोड़ो बड़े बड़े को कंफ्यूजन रहता है। तो अभी क्लियर करता हूं मैं, यहां पे क्या है, एक माउंटेन रेंज है, ठीक है, एंडीज, तो रॉकीज और एंडीज, तो ये नीचे जो माउंटेन रेंज है, अब ये माउंटेन रेंज है तो माउंटेन से क्या होता है आपको पता है, माउंटेन से क्या होता है बताओ जरा। माउंटेन से रिवर्स ओरिजिनेट होती है। अब माउंटेन से यहां से बहुत सारी रिवर्स ओरिजिनेट हुई है, ठीक है, बहुत सारी रिवर्स ओरिजिनेट हुई है, और उन बहुत सारी रिवर्स में एक रिवर कौन सी है, अमेज़न रिवर, मेन रिवर है जो बहुत बड़ी सी है, अमेज़न है। Clear? Amazon is the largest river in the world, ये चीज ध्यान रखना, लॉन्गेस्ट नहीं बोल रहा हूं, लार्जेस्ट मतलब साइज में बहुत बड़ी है। लॉन्गेस्ट कौन सी है ये भी मैंने आपको पिछले चैप्टर में बताया था, ठीक है। अब आपका होमवर्क ये है कि आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे which river is the longest river in the world. Clear? तो अब देखो ये अमेज़न रिवर जो है ना, ये अमेज़न रिवर को बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज ज्वाइन करती है। ट्रिब्यूटरीज मतलब क्या होती है, the river one which, which one tributes the water into the main river, ठीक है। तो एक नदी जिसमें दूसरी नदी अपना पानी लाके ट्रिब्यूट कर देती है वो ट्रिब्यूटरी कहलाती है। क्लियर? तो it flows from mountains to the west, तो जो वेस्ट में माउंटेन्स हैं, जो एंडीज माउंटेन है, इन माउंटेन से ओरिजिनेट होती है रिवर, इन माउंटेन से ओरिजिनेट होने के बाद में फ्लो करती है mountains to the west and reaches to the Atlantic coast to the east, ठीक है। और बहते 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 कहां ये अटलांटिक, ये अटलांटिक ओशियन है पूरा, अटलांटिक ओशियन, ये भी सब आपने सिक्स में पढ़ा है। तो अटलांटिक ओशियन जो है, तो अटलांटिक ओशियन में पानी ड्रेन कर देती है अमेज़न रिवर ले जाके अपना पानी वहां डाल देती है, क्योंकि आप खुद सोचो कि समुद्र से कोई रिवर ओरिजिनेट होगी तो रिवर किस काम की रह जाएगी, नमकीन पानी रहेगा, उसमें नींबू डालो, नींबू पानी बना के पी सकते हो, बस कुछ नहीं कर सकते हो। तो उस सेंस में क्या है कि ये, अ, ईस्ट में जाके ड्रेन हो जाती है। Clear? Rivers mouth is in east, ये ध्यान रखना, रिवर का माउथ ईस्ट में, माउथ मतलब क्या होता है कि रिवर जहां पे पानी अपना ड्रेन कर रही है, माउथ वो होता है, ठीक है। तो rivers mouth is in east, ये कंफ्यूजन क्लियर हो गया आपका। चलो आगे और देखो क्या है, तो numerous tributaries join Amazon river to form the Amazon basin. मैंने बता चुका हूं आपको कि ये जो मेन रिवर है, मेन रिवर में बहुत सारी रिवर्स क्या होती है, ज्वाइन होती है, ठीक। मेन रिवर में बहुत सारी अमेजोना और पता नहीं कौन कौन सी बहुत सारी रिवर्स ज्वाइन होती है, सारी रिवर्स ज्वाइन होके एक डेल्टा बनाती है, पूरा एक बेसिन बनाती है। बेसिन क्या होता है कि जो पूरा एरिया जो कवर कर रही है रिवर बहते समय, तो ये बहुत बड़ा एक बेसिन बनाती है और फिर जाके ईस्ट में ड्रेन कर जाती है। क्लियर है? तो the river basin drains proportions of Brazil, parts of Peru, Bolivia, Ecuador, Colombia and small part of Venezuela. तो अब देखो कितनी सारी कंट्रीज को कवर करती रिवर, इक्वाडोर, कोलंबिया, वेनेजुएला, ठीक है, अ, पेरू, बोलीविया, ये सारी कंट्रीज जो है, ये जो मैंने आपको कंट्रीज बताई इतनी सारी पांच छह कंट्री, इन सारी कंट्रीज में अमेज़न ड्रेनेज बेसिन फैला हुआ है, ठीक है। मेनली ब्राजील में, ब्राजील तो बोला ही नहीं हमने, तो मेनली ब्राजील में है, ठीक है, मेनली ब्राजील में है और बाकी दूसरी कंट्रीज में भी इसका ड्रेनेज बेसिन फैला हुआ है। अब एक जैसे आपकी बुक में क्वेश्चन दिया हुआ है, इंटरनल क्वेश्चन है क्या, कि बताओ कौन कौन सी कंट्री से इक्वेटर पास होता है, क्योंकि इक्वेटो, इक्वेटोरियल रीजन पे तो ये इक्वेटर है, देखो यहाँ पे इक्वेटर ऐसा निकला हुआ है। तो यहाँ पे इक्वाडोर, कोलंबिया, पेरू, ब्राजील, तो इन कंट्रीज से क्या होता है, इक्वेटर निकलता है, ठीक है, ध्यान रखना। कौन कौन सी, कोलंबिया, इक्वाडोर, मैप पे देखो, मैप पे देखोगे समझ आएगा, कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू और ब्राजील, तो इन कंट्रियों से क्या निकलता है, इक्वेटर निकलता है, जीरो डिग्री निकलती है। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा life in the Amazon basin. ये अमेज़न बेसिन का जो एक स्ट्रक्चर था वो मैंने आपको समझा दिया है। क्लियर है? अब आगे हम क्या करेंगे, जो नेक्स्ट टॉपिक है उसे डिस्कस करने वाले हैं। उससे इंपॉर्टेंट, उससे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, जैसे Climate जो नेक्स्ट टॉपिक हमारा, वो पढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं कि magnet brains पे जैसे आपने ये Video लेक्चर देखा Geography का, तो इसी तरह से क्या है, सिविक्स भी है, हिस्ट्री भी है। ये तो एसएसटी की बात हुई, साइंस भी है, मैथ्स भी है, इंग्लिश भी, हिंदी है, जो आप पढ़ते हो सारी चीजें हैं। और आप ही की क्लास नहीं, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सब कुछ है। और सबसे मजेदार चीज, सारी चीजें जो सारे Video लेक्चर्स हैं ना जिसमें एक्सप्लेनेशन मिल रहा है इस तरह से, तो ये सारे एक्सप्लेनेशन वाले Video lectures free of cost available है। मजेदार है। तो आपको क्या करना है, आपको ये करना है कि जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है प्लेटफॉर्म के बारे में, शेयर करना है उनके साथ में, और अपनी पढ़ाई घर बैठे बैठे पूरी कंप्लीट कर सकते हो आप, ठीक है, अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट कर सकते हो। I hope you enjoyed the video lecture. किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video में हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम Climate के बारे में पढ़ेंगे। किस चीज के Climate के बारे में? तो पिछले Video में मैंने आपको बता चुका हूं कि हम जैसे जो हमारा Chapter है Human Environment Interactions, तो Human Environment Interactions में हम जो the tropical and sub tropical regions पढ़ रहे हैं, तो उसमें भी पिछले Video में हमने ट्रॉपिकल रीजन को समझा है। ट्रॉपिकल रीजन में हम क्या लेके चल रहे हैं, अमेज़न बेसिन को ले रहे हैं रेफरेंस के लिए, मतलब अमेज़न रिवर बेसिन जो है तो उसके एग्जाम्पल से हम समझने की कोशिश कर रहे हैं। पिछले Video में मैंने बताया कि लाइफ एट अमेज़न बेसिन, ठीक है, तो अमेज़न रिवर के आजू बाजू किस तरह से, मतलब कहां है, तो जियोग्राफिकली मैंने आपको सारी चीजें क्लियर कर दी थी। अब देखो वन बाय वन हम सारे टॉपिक्स जैसे आपकी बुक में दिए वैसे लेते चलेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है आपका Climate. तो अब हमें यह समझना है कि अमेज़न बेसिन, ये वाला जो एरिया है पूरा ये, ठीक है, ये अमेज़न रिवर यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे जो अमेज़न बेसिन है ये, तो अमेज़न बेसिन में किस तरह का Climate देखने को मिलता है, Climate कैसा होता है, क्लाइमेटिक कंडीशंस कैसी है। देखो कैसी है तो कोई भी बता देगा, आप बुक में देख लेना कि हाँ ऐसी ऐसी क्लाइमेटिक कंडीशन है, ये लो पढ़ लो, लेकिन ऐसी है तो क्यों है ये भी हम समझेंगे। आया मजा? चलो देखो क्या है यहाँ पे। तो Amazon basin stretches directly on the equator. अब देखो क्या है, ये आप देख रहे हो अमेज़न बेसिन है। अब ये फोटोग्राफ जो है ना, तो इसमें देखो नदर्न पार्ट ज्यादा बड़ा दिखाया है, लेकिन ऐसा है नहीं, दोनों बराबर है नॉर्थ और साउथ, ठीक है। तो ये जीरो डिग्री है, जैसे ये जीरो डिग्री इक्वेटर है, ठीक है। अब इक्वेटर है और ये सन है, रोटेशन, रेवोल्यूशन, मैं ये प्रिज्यूम कर रहा हूं आप सिक्स्थ क्लास में सब पढ़ के आए हो, अच्छे से ध्यान है, अगर नहीं पढ़ा है तो एक बार देख लेना सिक्स्थ क्लास के स्टार्टिंग वीडियोस जो है, बेसिक्स ऑफ द ग्लोब, ठीक है, मोशन, रोटेशन, रेवोल्यूशन, ये वीडियो देख लोगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा आपको, फिर ग्रास्प करने में मजा आएगी। अब देखो क्या है, ये सन है, अब सन से क्या होता है, डायरेक्ट रेज जो रहती है, तो सनरेज देखो यहां भी जाएगी पोल पे, सनरेज यहां भी पोल पे जाएगी, नॉर्थ में भी जाएगी, साउथ में भी जाएगी, लेकिन डायरेक्ट जो बहुत इंटेंस सनरेज रहती है वो इक्वेटर पे रहती है जीरो डिग्री पे। बोलो हाँ या ना, रहती है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, डायरेक्ट सनरेज मिल रही है। यहाँ पे जो ये वाला जो पार्ट रहता है जीरो डिग्री, ये सन के एकदम टुवर्ड्स क्या रहता है, डायरेक्ट रहता है, तो इस कारण से जो सनरेज आने वाली है वो बहुत ज्यादा इंटेंस आती है, ठीक है। तो अब ये जो पूरा अमेज़न एरिया है, अमेज़न बेसिन है, तो ये इक्वेटर पे ही है, इक्वेटोरियल रीजन में है पूरा। तो Amazon basin stretches directly on the equator, clear, therefore it is characterized by hot and wet climate throughout the year. देखो क्या है, इक्वेटर पे है, therefore it is characterized by hot, ठीक है, समझ में आ गया हॉट क्यों, क्योंकि इक्वेटर पे सनरेज डायरेक्ट जा रही है, एंड वेट, वेट, ठीक है, वेट क्यों बोला गया है यहाँ पे, ठीक है, गीला कैसे हो सकता है, सन के सामने है तो चलो समझ में आ गया गर्म है, लेकिन गीला कैसे हो सकता है, समझाता हूं देखो, ठीक है। तो it is characterized by hot, hot का कारण समझ में आ गया क्योंकि डायरेक्ट सनरेज जा रही है, and wet climate throughout the year, ठीक है, गीला क्लाइमेट कैसे होता है साल भर, वो मैं समझाता हूं। गीला क्लाइमेट साल भर ऐसे होता है क्योंकि अब सनरेज डायरेक्ट आ रही है यहां से, तो ये आजू बाजू जो पूरे ओशियन है ना, यहां पे क्या होगा, पानी गर्म होगा, पानी गर्म होगा तो क्या होगा, आप बोलोगे पानी गर्म हो गया अब नहा लेंगे, नहाना नहीं है, ठीक है, पानी गर्म हुआ तो अब क्या होगा, इवोपरेशन होगा, ठीक है, इवोपरेशन होगा, क्लाउड फॉर्मेशन होगा, प्रेसिपिटेशन होगा, बारिश होगी। अब जहां से पानी उठा है वहीं पानी आसपास गिरेगा, तो यहां पे क्या होता है, आप देखो, आप अमेज़न बेसिन चारों तरफ से, तीनों तरफ से क्या है, लगभग लगभग समुद्र से घिरा हुआ है। अब तीनों तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है, इवोपरेशन होता है इक्वेटर पे क्योंकि तो हॉट रहता है, अब इवोपरेशन होगा, बारिश भी होगी खूब, और बारिश होगी तो उसके चलते क्या होने वाला है, अब जब बारिश होगी तो वेट भी हो जाएगा। तो इसीलिए कहा गया है इक्वेटर पे है, therefore it is characterized by hot and wet climate throughout the year. आया समझ में? ठीक है, आगे देखो क्या है आगे। और इस तरह का जो क्लाइमेट होता है ना, जहां पे हॉट भी है बहुत ज्यादा और वेट भी है, तो उसे इक्वेटोरियल क्लाइमेट कहा जाता है। क्लियर है? अब देखो आगे क्या है, इक्वेटोरियल क्लाइमेट कहा जाता है। अब यहां पे कुछ और पॉइंट्स हैं। Both day and nights are almost equally hot and humid. अब यहां दिन हो या रात हो, एक तरह के हॉट, एक तरह मतलब एक तरह की ह्यूमिडिटी, एक तरह का जो गर्मी रहती है वो भी वैसी ही रहती है। तो दिन और रात दोनों समय क्या रहती है, बहुत ज्यादा गर्मी रहती है। और ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी क्या होती है, मैं बहुत अच्छा एग्जांपल देता हूं आपको। आपने सितंबर अक्टूबर में देखा होगा कि बारिश उतनी तो नहीं होती जितनी जून जुलाई में होती है, लेकिन बारिश होती है और गर्मी भी होती है, तो ऐसी जो चिपचिपाहट लगती है ना, वो ह्यूमिडिटी होती है। तो क्योंकि अब यहां पे क्या होता है, बारिश हो गई और सनरेज तो डायरेक्ट आती ही रहेगी, तो बारिश भी हो रही है तो गीला भी है और सनरेज भी है, तो बहुत ह्यूमिडिटी होती है, पसीना बहुत निकलता है, ठीक है। तो वो वाली जो सिचुएशन रहती है ना, वो यहाँ पे डेवलप होती है। इस तरह का क्लाइमेट रहता है। क्लाइमेट पढ़ रहे हैं हम, क्यों पढ़, क्यों होता है इस तरह का क्लाइमेट, वो भी बता दिया मैंने आपको, क्योंकि बारिश भी हो रही है और गर्मी भी हो रही है, ठीक, आगे क्या है, it rains almost every day. क्या होता है, सुबह से धूप निकलती है, 4 बजे तक धूप रहती है, 4 बजे तक बहुत ज्यादा क्या हो जाती है, सिचुएशन एकदम, अ, अ, मैच्योर हो जाती है, ठीक है, बहुत ज्यादा इंटेंस हीटअप के कारण क्या होता है, शाम होते होते बादल छाने लगते हैं, बादल छाने लगते हैं और बारिश होने लगती है। तो इस तरह से क्या है, हॉट और ह्यूमिड क्लाइमेट देखने को मिलता है। क्लियर है, ये हो गया। तो it rains almost every day, तो हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट होता है और, अ, सुबह से गर्मी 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 और शाम होते होते बा-, बादल बन जाते, बारिश हो जाती है। तो इस सेंस में लिखा है it rains almost every day, हर दिन क्या होती है यहाँ पे, बारिश होती है। आगे क्या है, the, the day temperatures are high with very high humidity, ठीक है, at nights the temperature goes down but the humidity remains high. देखो दिन में तो टेम्परेचर भी हाई रहेगा, ह्यूमिडिटी भी हाई रहेगी। ज्यादा टेम्परेचर है, सब कुछ गीला गीला है क्योंकि रोज बारिश हो रही है, तो बहुत ज्यादा चिपचिपाहट लगेगी, ठीक है, बहुत ज्यादा क्या होने वाली, ह्यूमिडिटी होने वाली है और टेम्परेचर भी ज्यादा है। अब लेकिन रात में सन तो चले गया, ठीक है, सन कहां चले गया, तो सन अर्थ के दूसरी तरफ चले जाता है। सन चले गया तो टेम्परेचर उतना ज्यादा नहीं होगा, लेकिन वो गीलापन जो है, ठीक है, चारों तरफ पानी पानी है ना, तो रात में ह्यूमिडिटी तो रात में भी रहेगी। क्लियर। तो इसीलिए मतलब ऐसा माना जाता है कि दिन हो या रात हो एक जैसा ही माहौल देखने को मिलता है यहाँ पे। So this was all about the climate. आया समझ में? तो ये क्लाइमेट के बारे में हमने देखा कि क्लाइमेट कैसा होता है अमेज़न बेसिन में, हमने उस चीज को पढ़ा, उस चीज को समझा, जाना कि हाँ अमेज़न बेसिन में इस तरह का क्लाइमेट होता है। I hope आपको ये चीजें समझ में आई है। अब नेक्स्ट Video में हम क्या करने वाले हैं, जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है रेन फॉरेस्ट, उस नेक्स्ट टॉपिक को हम नेक्स्ट Video लेक्चर में क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। उससे पहले इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जिस तरह से आपने ये Video लेक्चर देखा Geography का, तो वैसे सिविक्स और इसी तरह से क्या है हिस्ट्री भी पढ़ते हो आप, आप क्लास 7th में पढ़ते हो, लेकिन हम क्या पढ़ाते हैं तो हम पूरा क्लास 4th से क्लास 12th तक सारे सब्जेक्ट्स, सारे चैप्टर्स, सारे चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, सब टॉपिक्स के भी जो सब टॉपिक्स है, सारी चीजों को इस तरह से Video लेक्चर के फॉर्मेट में हम क्या कर देते हैं, सिंप्लीफाई कर देते हैं, ताकि आपको सारी चीजें घर बैठे समझ में आ जाए। और, और इन सारी चीजों में इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि ये सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब जितने भी Video लेक्चर्स आप देख रहे हो यूट्यूब पे, इसमें सारी चीजें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है। तो ये मजेदार चीज हो गई। अब आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है प्लेटफॉर्म के बारे में, साथ में मिलकर एक बड़ी कम्युनिटी, एक बड़ी फैमिली बनाते हैं, साथ में पढ़ते हैं, आएगा मजा। तो ये सारा सब कुछ हमने आपको बताया इस Video लेक्चर में। I hope you enjoyed it, चीजें समझ में आई है आपको। नेक्स्ट Video लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस Video में हम रेन फॉरेस्ट के बारे में पढ़ेंगे। हमने जो Chapter स्टार्ट किया है क्लास 7th Geography का Chapter, Chapter है Human Environment Interactions. तो हम दो एरियाज पढ़ने वाले हैं, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल में। अब आप कहोगे सर हर Video में तो यही बोल रहे हो, तो बताना पड़ता है ना। अब देखो क्या है, तो उसमें हम आगे क्या पढ़ेंगे, उसमें आगे हम ये पढ़ेंगे कि ट्रॉपिकल एरिया में अगर देखें तो अमेज़न बेसिन को समझ रहे हैं हम। मैंने आपको अमेज़न बेसिन की एक बेसिक आइडिया दे दी है कि कहां पे है, किस तरह से है, वहां का क्लाइमेट क्या है।
अब जो अगला टॉपिक है आपकी बुक में, अगला टॉपिक क्या है आपकी बुक में? अगला टॉपिक है रेन फॉरेस्ट। तो इस टॉपिक को समझते हैं, ये टॉपिक क्या है। फाइन, देखिए अब इसमें सवाल है क्या आता है, इसे रेन फॉरेस्ट क्यों कहा जाता है? तो आप खुद आंसर बता सकते हो, अब इस पोजीशन में हो आप किस इस सवाल का जवाब आप दे सकते हो, लेकिन फिर भी समझ लो एक बार। मैंने आपको बताया था कि अर्थ है, चलो यहाँ पे साफ में थोड़ा, ये अर्थ है, ठीक है, ये इक्वेटर है, और कहीं ना कहीं अमेज़न बेसिन जो है तो इक्वेटर पे लाई करता है, इक्वेटोरियल रीजन पे आता है। बारिश ज्यादा होती है, अब बारिश होने के कारण वहाँ जंगल बनता है, तो ये जंगल सीधा किसके साथ जुड़ा हुआ है? बारिश के साथ में, तो इस कारण से रेन फॉरेस्ट कहा जाता है। रेन फॉरेस्ट की कैरेक्टरिस्टिक देखो तो अब अगर आप ये देखोगे, जुमानजी देखिए तुमने, तो उसमें क्या होता है, किस तरह से वो रेन फॉरेस्ट के बीच में से निकलते हैं, तो पूरा घना जंगल एकदम, ठीक है, घना जंगल, और वहाँ पे क्या होता है कि अंधेरा सा रहता है, इतना घना होता है कि सनलाइट भी नहीं पहुँच पाती। क्या होता है रेन फॉरेस्ट में यूजुअली बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, तो ये बड़े-बड़े पेड़ क्या करते हैं, ऊपर कैनोपी कवर जो रहता है इनका, मतलब इस तरह से ढाक देते हैं सारी चीजों को, एकदम कवर कर लेते हैं कि सनलाइट जो है नीचे ग्राउंड तक पेनिट्रेट नहीं हो पाती है। तो यहाँ पे वेजिटेशन भी कैसा मिलेगा आपको, यहाँ पे पेड़ पौधे भी ऐसे मिलेंगे जो, अ, बिना सनलाइट के, मतलब बिना सनलाइट यानी कि कम सनलाइट के भी जो सर्वाइव कर पाए, ठीक है, डैम फॉरेस्ट होते हैं ये। क्लियर। अब देखो हैवी रेन्स होती है यहाँ पे, इस कारण से रेन फॉरेस्ट होता है, ठीक है। Thick forest due to dense, uh, roof created, ठीक है, और फॉरेस्ट जो होते हैं तो ऊपर से जो कवर, रूफ कवर बना है वो बहुत ज्यादा घना होता है। क्लियर, यही चीज देखने वाली थी। अब देखो क्या है, sunlight is not allowed to reach the ground, जो मैंने आपको समझाया, इस कारण से क्या होता है, therefore only shade tolerant vegetation. Shade tolerant मतलब क्या है कि ऐसा वेजिटेशन जो छांव को टॉलरेट कर सके। छांव को समझ रहे हो, जैसे मैं खड़ा हूँ तो मेरी शेडो बन रही है, अब मेरी शेडो में अगर आप क्या कर पा रहे हो, अपने आप को टॉलरेट कर पा रहे हो कि हाँ ठीक है चलता है शेडो से, तो वो शेड टॉलरेंट होती है। क्लियर है। तो उस तरह से क्या होता है, shade, only shade tolerant vegetation may grow here. तो यहाँ पे जो वेजिटेशन ग्रो होने वाला है वो शेड टॉलरेंट होगा। Clear. Orchids, bromeliads grow as plant parasites. अब ये जो यहाँ पे, अ, पेड़ ग्रो होते हैं तो वो क्या होते हैं, प्लांट पैरासाइट्स की तरह ग्रो करते हैं। अब आप बोलोगे सनलाइट नहीं मिल रही है तो ये डिपेंडेंट, मतलब यहाँ के जो वेजिटेशन है वो ग्राउंड वेजिटेशन जो है खास करके वो कैसे ग्रो होगा? तो यहाँ पे क्या होता है कि अधिकतर प्लांट पैरासाइट्स रहते हैं। प्लांट पैरासाइट्स क्या रहते हैं वो समझा देता हूँ। मतलब ऐसे पौधे जो क्या करते हैं, जो दूसरे पौधों से अपना न्यूट्रिएंट्स चुरा लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चोर पौधे पाए जाते हैं। तो एक तरह से जो क्या करते हैं, जो दूसरे पौधों के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं वो उनसे अपना न्यूट्रिएंट एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। मतलब अपने सर्वाइवल के लिए उन्हें जो भी लगता है वो दूसरे पेड़ों से, दूसरे पौधों से एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं। आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा, अ, ऐसे भी कुछ पौधे होते हैं जो क्या है, जो इंसेक्ट्स को खा जाते हैं। तो उस तरह के सारे जो पेड़ रहते हैं वो plant parasites, usually plant parasites जो रहते हैं तो वो प्लांट के ऊपर ही डिपेंडेंट रहते हैं, ठीक है।
अब आगे अगर देखें हम और, तो देखो यहाँ पे क्या है, बर्ड्स सच एज टकेन्स, ठीक है, humming birds, bird of paradise are found. Bird of paradise पेड़ मतलब एक पौधा भी होता है, एक फ्लावर भी होता है और एक बर्ड भी होता है। ये देखो यहाँ पे, तो जैसे ऑर्चिड्स हो गया, ब्रोमिलियाड्स हो गया, क्लियर है। बर्ड ऑफ पैराडाइज ये है, क्लियर। देखो इससे बर्ड ऑफ पैराडाइज मतलब स्वर्ग का एक तरह से पक्षी कहा जाता है, बहुत सुंदर सा होता है, कलरफुल इसके क्या होते हैं, फेदर्स वगैरह सारी चीजें होती है। और फिर ये टोकन होता है, तो इस तरह से बड़ी चोंच वाले ये पक्षी पाए जाते हैं, क्लियर है। और क्या है, तो animals like monkeys, sloth, ant eating tapirs, ठीक है, are found here. Ant eating tapirs क्या होता है, तो इसकी लंबी सी ऐसी चोंच होती है ये, और ये जो चींटियां रहती ना, चींटियों का जो घर रहता है एक तरह से, तो उसमें जाता है और सारी चींटियों को खा जाता है, तो इस कारण से इसे एंट ईटिंग कहा जाता है, क्लियर। और क्या क्या जानवर, तो अब आपने देखा होगा जैसे अमेज़न बेसिन है, पानी है, नदी है, बहुत ज्यादा क्या है, सब कुछ डेंस वेजिटेशन है, तो यहाँ पे crocodiles, snakes, pythons are found here. Pythons में भी जैसे पाइथन बड़े बड़े अजगर होते हैं तो उसमें एनाकोंडा होता है, फिर बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर, बोआ कॉन्स्ट्रिक्टर एक तरह से एक पालतू सांप होता है, जो जो क्या होता है, पालतू सांप यानी जिसके अंदर जहर नहीं होता है, लेकिन सांप तो सांप होता है, क्लियर। वो सारे जानवर यहाँ पे, इन सारे सांपों की स्पीसीज पाई जाती है, तो एक तरह से बहुत डेंसली वेजिटेटेड, मतलब डेंस वेजिटेशन के कारण ये वाइल्ड लाइफ भी जो है यहाँ पे बहुत डाइवर्स होती है, बहुत रिच होती है। नेक्स्ट क्या है, several species of fishes including the flesh eating piranha, ठीक है। तो आपने इस पे मूवी देखी होगी, मुझे ऐसा लगता है बहुत सारे लोगों ने, ठीक है। तो पिराना फिश जो है वो यहाँ पे पाई जाती है। फ्लैश ईटिंग लिखा है इसके आगे, मतलब क्या है कि ये इतनी खतरनाक मछली होती है कि आप मछली खाने जाओगे आपको खा जाएगी, उस तरह की मछली होती है ये, क्लियर है। तो आ, ये सारे जानवर जो सारी वाइल्ड लाइफ है, जैसे जगुआर वगैरह जो होता है, तो वो भी पाया जाता है यहाँ पे, क्लियर। तरह तरह के मंकी जो है तो उनकी बहुत सारी क्या होती है, अलग अलग स्पीशीज पाई जाती है। ये सारे जानवर हमें देखने को मिलते हैं। रेन फॉरेस्ट वाला जो टॉपिक था तो उसमें आपको वहां पे क्या है, वाइल्ड लाइफ के बारे में थोड़ा सा थोड़ा सा वेजिटेशन के बारे में बताया गया है, क्लियर है। तो अब हमारा जो चैप्टर है कौन सा, the tropical and sub tropical region में से हमने ट्रॉपिकल रीजन का बहुत कुछ देख लिया। अमेज़न बेसिन को लगभग लगभग हमने हर डायमेंशन हर डायमेंशन पे देखने की, पढ़ने की कोशिश की है और मैंने समझाया है। आशा करता हूं आपको समझ में आया होगा। अब एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या देखिए, तो अब अगली इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि magnet brains पे जैसे आपने क्लास सेवन का ये Geography का लेक्चर देखा, तो Geography के साथ में सिविक्स, हिस्ट्री, तो आपकी एसएसटी कंप्लीट हो गई, लेकिन एसएसटी के अलावा यहाँ पे साइंस और मैथ्स भी है, इंग्लिश और हिंदी भी है। क्लास सेवंथ ही नहीं, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारे सब्जेक्ट्स, सारे सब्जेक्ट्स के चैप्टर्स, चैप्टर्स के टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, सब कुछ Video लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है। और सबसे मजेदार चीज, ये सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, सारे video lectures free of cost available है। है ना मजेदार बात। आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स के साथ में शेयर करना है, उन्हें बताना है कि वो भी अपना सिलेबस घर बैठे कंप्लीट कर सकते हैं magnet brains के साथ में, बड़ा मजा आएगा। फाइन, ये सारा सब कुछ हमने आपको बताया इस Video लेक्चर में। नेक्स्ट Video लेक्चर में अगला टॉपिक पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस Video में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस Video में हम आपका नेक्स्ट टॉपिक जो है people of the rain forest, इस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं। पिछले Video में हमने रेन फॉरेस्ट के बारे में कुछ देखा। रेन फॉरेस्ट यानी जो हम अमेज़न बेसिन के बारे में कुछ पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो हमारा जो चैप्टर है उसमें हम दो पार्ट्स में पढ़ेंगे चैप्टर को, tropical and sub tropical regions के बारे में। तो ट्रॉपिकल रीजन का ये जो लास्ट टॉपिक है कि वहाँ के जो लोग हैं वो कैसे रहते हैं। अभी तक हमने क्या देखा है कि ट्रॉपिकल रीजन में हमने देखा Climate किस तरह का होता है, ठीक है, वहाँ पे वेजिटेशन एंड वाइल्ड लाइफ क्या होती है, तो मैंने बताया आपको कि डेंस फॉरेस्ट होता है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ भी क्या होती है, बहुत डाइवर्स होती है, तो बहुत सारे रेप्टाइल से लगा के बड़े जानवर जैसे जैगुआर वगैरह सारे प्रकार के जानवर देखने को मिलेंगे, ठीक। अब पढ़ने ये वाले हैं हम कि वहाँ के लोगों का कल्चर क्या है, लोग कौन है, कैसे रहते हैं, क्या काम करते हैं, पेट कैसे पालते हैं अपना, ठीक है। ये सारी चीजें हम इस Video लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं। फाइन, आगे देखो क्या है। तो यहाँ पे अगर पूछा जाए source of livelihood and occupation, तो अधिकतर क्या होता है, हंटर गैदरर्स हैं, ठीक, हंटिंग करते हैं, फिशिंग करते हैं, और आ, मतलब ये पहले था, आज तो चीजें बहुत बदल गई अमेज़न बेसिन में, जो जंगलों में भी लोग रह रहे हैं तो उन्होंने भी अपने आप को क्या कर लिया है, मॉडिफाई कर लिया है, चेंजेस हो गए हैं बहुत ज्यादा। वो कैसे डेवलप्ड, कह सकते हैं कहीं ना कहीं वेस्टर्नाइजेशन का जो इन्फ्लुएंस है ना, तो वो अब जाके क्या होने लगा है, अब जाके पेनिट्रेट होने लगा है इंटीरियर लैंड्स में भी, रूरल एरियाज में, ट्राइबल सोसाइटी में। ट्राइबल सोसाइटी में लोग जीन्स पहनने लगे, ट्राइबल सोसाइटी में मतलब उनका जो ट्रेडिशनल कॉस्ट्यूम था उसे हटा के उससे दूर जाके वो लोग क्या है कि अब कहीं ना कहीं हम देखते हैं तो आज एक ग्लोबल विलेज बन गया, सारे कल्चर जो है एक दूसरे से इंटरमिंगल हो गए ना। तो लेकिन अगर हम पहले की बात करें तो source of livelihood and occupation क्या था, तो लोग इस तरह से जंगल फॉरेस्ट प्रोडक्ट्स वगैरह इकट्ठे करते थे, अमेज़न बेसिन की बात बता रहा हूं, और हंटिंग गैदरिंग करते थे और इस तरह से राजी खुशी रह रहे थे, जी रहे थे, ठीक है। आगे क्या है, तो जो अगर जैसे देखा जाए तो सोर्स ऑफ लाइवलीहुड में वो खेती भी करते थे, कल्टीवेशन किस चीज की, तो अधिकतर slash and burn farming perform की जाती है उनके द्वारा। स्लैश एंड बर्न आपको पता है ना क्या है, तो वो पेड़ों को काटते थे, आग लगा देते थे, और फिर जो आग लगाने के बाद में जो भी रेसिड्यू रहता था, जो एशेस रहती थी, ठीक है, तो उसमें क्या करते थे, सीड्स वगैरह ग्रो करते हैं। तो इस तरह से बाय क्लियरिंग फॉरेस्ट, जंगल साफ करके वो crop such as tapioca, pineapple, sweet potato, ये सारी क्रॉप्स ग्रो करते हैं, ठीक है। और हंटिंग जो परफॉर्म करते थे, तो hunting was mainly performed by women. देखो किस तरह से सोसाइटी टू सोसाइटी डिफरेंसेस हमें देखने को मिलते हैं कि हमारे यहाँ क्या रहता है, यूजुअली हंटिंग और ये सारी एक्टिविटीज में मेन को एसोसिएट किया जाता था, लेकिन हम देख रहे हैं कि जो अमेज़न बेसिन वाला जो एरिया है वहाँ पे जो लोग हैं तो वो अपना जीवन यापन करते हैं, तो उसमें हंटिंग भी करते हैं, चलो ठीक है, लेकिन hunting was mainly performed by women, women के द्वारा हंटिंग परफॉर्म की जाती थी। क्लियर है। आगे क्या है देखो, तो the staple food is manioc, also known as cassava, that grows under the ground like the potatoes, ठीक है। तो एक कंद फल होते हैं, कंद फल मतलब क्या है, जो जमीन के नीचे उगने वाले हैं, ठीक। तो इस तरह का एक मैनियोक जिसे कसावा भी कहा जाता है, इस चीज की क्या की जाती है, वहां पे खेती की जाती है। ये स्टेपल फूड हो गया लोगों का, ये वो रेगुलर डाइट में लेते हैं। जैसे अगर आप देखेंगे तो वेस्टर्न कंट्रीज में क्या है, पोटैटो जो होता है तो पोटैटो को एक रेगुलर डाइट में रखा जाता है, तो यहाँ पे मैनियोक जो होता है तो मैनियोक को रेगुलर डाइट में रखा जाता है। इसके अलावा भी देखो खाते क्या क्या है और, तो they also eat queen ants and egg sacs. ये क्या चीज होती है? क्वीन एंट्स मतलब तो आपको पता है बड़ी चींटी जो होती है, चींटी खाते हैं, ठीक। तो चाइना से कम नहीं है। अब आगे क्या है, एग सैक्स, तो ये मकड़ी के अंडे होते हैं, वो भी खाते हैं, क्लियर। फिर उसके बाद में क्या है, cash crops like coffee, maize, cocoa are also grown. तो अब ये कैश क्रॉप्स है, कैश क्रॉप मतलब क्या है, डायरेक्ट बेची जाती है। जैसे कॉफी ग्रो होती है बहुत ज्यादा, ब्राजील वगैरह जो है तो कॉफी पोर्ट वगैरह, यहाँ पे क्या है, कॉफी बहुत ज्यादा ग्रो होती है। तो कॉफी जो ग्रो हुई तो कॉफी को क्या करेंगे, बेचेंगे ये लोग, ठीक है। कैश क्रॉप। मेज जो ग्रो होता है तो खुद भी खाते हैं, बेचते भी हैं। फिर उसके बाद में क्या है, कोकोआ, तो ये भी क्या है, एक तरह से आप देखते हो बहुत सारे प्रोडक्ट्स में, चॉकलेट्स वगैरह बनाने में यूज किया जाता है। इन सारी चीजों को क्या किया जाता है, बेचा जाता है, कल्टीवेट किया जाता है कैश क्रॉप की तरह, क्लियर है। कैश क्रॉप मतलब मार्केट ओरिएंटेड, जिसे बेच के पैसा कमाया जा सके। अब देखो हम people of the rain forest पढ़े तो हमने लोगों का रहन सहन देखा कि क्या खाते हैं, कैसे रहते हैं, आ, क्या करते हैं। अब देखो people live in thatched houses shaped like beehives. तो इस तरह से क्या होता है, घास फूस के बने हुए जो घर रहते हैं उनमें रहते हैं, ठीक है, जो एक तरह से कैसा लगता है जैसे कि मधुमक्खी का छत्ता हो, ठीक है, तो उस तरह के घर में रहते हैं। फिर उसके बाद में क्या है, बड़े बड़े भी घर भी होते हैं, मतलब यही लकड़ी से मिट्टी से बने हुए जो थोड़े अपार्टमेंट टाइप जो बड़े घर होते हैं, तो मलोका हाउसेस जो होते हैं यहाँ पे रहते हैं। There are other large apartments house houses called maloca with a steeply slanting roof. अब देखो स्लैंटिंग रूफ है, स्लैंटिंग रूफ समझते हो? स्लैंटिंग मतलब जैसे हमारे यहाँ क्या छत होता है तो छत पे आप बराबर एकदम क्या कर सकते हो, क्रिकेट खेल सकते हो। लेकिन यहाँ पे जो लोग छत बना रहे हैं, यहाँ पे जो अमेज़न रेन फॉरेस्ट में अंदर जंगलों में जो लोग रहते हैं, तो वैसे स्टीपी स्लोप वाले घर बनाते हैं, ठीक है। क्यों? ताकि वो क्रिकेट खेलें तो बॉल अपने आप गुड़क के नीचे आ जाए, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। वो स्टीपी स्लोप इसलिए देते हैं क्योंकि यहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा होती है। अब बारिश होती है तो क्या है कि वो पानी जो भी गिरेगा छत पे तो वो बह के नीचे आ जाए, इस कारण से क्या है, ऐसे स्टीपी स्लोप्स बनाई जाती हैं। देखो ये स्टीपी स्लोप्स हैं, ठीक है, ताकि बारिश का पानी थमे ना, उस पर नीचे सीधे आ जाए, क्लियर। आगे क्या है, change, change in the life of Amazon. अब ये क्या है, ये उनका हम जैसे देखा जाए तो आज से 50 साल पहले जो लोग थे तो वो इस तरह से रहते होंगे। आज भी इंटीरियर लैंड में अगर बहुत ज्यादा अंदर जाओगे तो आज भी आपको लोग ऐसे रहते मिलेंगे, ट्राइब्स जो हैं वो आपको ऐसे रहते दिखते मिलेंगे। लेकिन फिर भी क्या है, लार्ज स्केल पे हमें चेंज देखने को मिलता है, ठीक है। There are change in the life of Amazon, ठीक है। वहां पे जो लोग हैं तो उन लोगों ने बहुत ज्यादा बदलाव देखा है। अब पहले प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, जैसे पूरा ये अमेज़न बेसिन है तो आप ये बाहर बाहर तो घूम सकते हो, लेकिन जो इंटीरियर एरियाज थे, ठीक है, इंटीरियर एरियाज में अगर पहले जाना होता था तो इंटीरियर एरियाज में जाने के लिए, मतलब अंदर वाले एरियाज में जाने के लिए आपको नाव के थ्रू ही जा सकते थे आप बस, ठीक है, वो भी नदी के थ्रू होते होते। तो पहले क्या था, पहले वहाँ पे पहुँचना, ठीक है, पहले वहाँ पे अगर जैसे एक्सेस जो थी तो उतने एक्सेसिबल नहीं था अमेज़न, लेकिन अब क्या होता है धीरे धीरे वहाँ पे कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ। तो construction of trans Amazon highway जो है, ट्रांस अमेज़न हाईवे तो पूरा अमेज़न रेन फॉरेस्ट को क्रिस क्रॉस करते हुए निकल गया है, ठीक, ब्राजील वगैरह से होते हुए दूसरी कंट्रीज में निकला हुआ है, ये बड़ा सा एक हाईवे बनाया है। तो अब इस हाईवे के कंस्ट्रक्शन के बाद से क्या है कि पूरे अमेज़न को आप बाय रोड कवर कर सकते हो। तो इस तरह से जब ये कंस्ट्रक्शन हुआ ना, तो इस कंस्ट्रक्शन के चलते क्या हुआ, अब आप देखोगे, देखो दो दो पर्सपेक्टिव है। एक इंसान ये देख सकता है हाँ कितना अच्छा कंस्ट्रक्शन हुआ है, हमने डेवलपमेंट इतना कर दिया कि अब जहाँ अमेज़न में जा नहीं सकते थे आप, हमने वहाँ तक आपकी क्या पहुँचा दी, एक्सेस पहुँचा दी है, सारी चीजें हम वहाँ तक पहुँच चुके हैं, तालियाँ बजाओ। तो इस तरह से एक आप ये पर्सपेक्टिव देख सकते हो। लेकिन दूसरा पर्सपेक्टिव क्या है कि हाँ, इससे इस अमेज़न हाईवे से, ट्रांस अमेजोनियन हाईवे से क्या हुआ कि बहुत ज्यादा डिस्ट्रक्शन भी हुआ, पेड़ कटे होंगे, वाइल्ड लाइफ डिस्टर्ब हुई होगी, ठीक है। आप किसी और के एरिया में इंट्रूड कर रहे हो ना, तो वहाँ का वाइल्ड लाइफ वेजिटेशन डिस्टर्ब हुआ होगा। तो the indigenous population was pushed out of the area and forced to settle in new areas. जो वहाँ के इंडिजीनियस लोकल थे तो उन लोकल्स को वहाँ से हटाना पड़ा, ठीक है, वो उन्हें अपना देश छोड़ के क्या करना पड़ा, मतलब अपनी जो जगह थी, देश तो वही रहेगा, अपनी जगह छोड़ के जंगलों में रहते तो जंगलों में से उन्हें बाहर निकाल दिया गया कि आप बाहर जाओ, ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, कंस्ट्रक्शन होगा, पेड़ कटेंगे, ये सारी चीजें। फिर क्या होता है, they were forced to settle in new areas, दूसरे दूसरे एरिया में उन्हें मजबूर कर दिया गया कि आप यहाँ जाके रहो, क्लियर। उसके बाद में क्या है, the developmental activities are leading to the gradual destruction of biological diverse rain forest. यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे मैं बता दूँ आपको, बायोलॉजिकल डाइवर्स रेन फॉरेस्ट यानी क्या है कि यहाँ पे इतने सारे पेड़, इतने सारे पक्षी, इतने सारे जानवर, सारी चीजें जो डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। लेकिन ये जो कंस्ट्रक्शन हो रहा है, जो डेवलपमेंट के नाम पे आप पेड़ काटते जा रहे हो, आपने पेड़ काट दिया मतलब आपने बहुत सारे जानवरों के घर काट दिए, उनके घर तबाह कर दिए, अब वो कहाँ जाएँगे बताओ, ठीक है, आपके घर में लाके रखोगे नहीं, तो वो कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, कहीं ना कहीं यहाँ की जो इको डाइवर्सिटी थी वो डिस्टर्ब हो रही है। उसका इंपैक्ट क्या हो रहा है, तो उसका इंपैक्ट देखो, अमेज़न फॉरेस्ट को पता है क्या कहा जाता है, अमेज़न फॉरेस्ट को कहा जाता है lungs of the world. Lungs of the world मतलब यहाँ इतने पेड़ हैं और इतनी ऑक्सीजन रिलीज होती है कि पूरा वर्ल्ड क्या है यहीं से ब्रीथ कर रहा है एक तरह से देखा जाए तो। मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ वहीं से ब्रीथ कर रहे हैं हम, दूसरे भी एरियाज है, दूसरे भी फॉरेस्टेड ट्रैक्स हैं, लेकिन वो बहुत ज्यादा क्या है, हमारी जो ऑक्सीजन की आ, क्या, कह सकते हैं जो ऑक्सीजन सप्लाई होता है विश्व भर में, ठीक है, तो आ, Amazon Amazon forest is having a great share in that, clear. अब क्या हो रहा है, जब when you are disturbing the ecological diversity over there, तो उसके चलते कहीं ना कहीं इंपैक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो जो क्लाइमेट चेंज होता है, ग्लोबल वार्मिंग की हम बात करते हैं, तो उन हर चीज मतलब एक फैक्टर नहीं है कोई, तो मल्टीपल फैक्टर्स एक साथ काम कर रहे हैं कहीं ना कहीं, ठीक है। मल्टीपल फैक्टर्स क्लाइमेट चेंज में आप जो गैसेस का कंपोजिशन है वो गड़बड़ होता है। जैसे अगर वहाँ पे आग लग जाती है कंस्ट्रक्शन वगैरह के कारण बहुत बार आग लगती है, तो हम देखते हैं रेन फॉरेस्ट जब जलते हैं, ऑस्ट्रेलिया में फॉरेस्ट फायर हुआ, अमेजॉन फॉरेस्ट फायर हुआ, तो इसका इंपैक्ट आप अगर समझो लॉन्ग टर्म में क्या होने वाला है कि क्लाइमेट चेंज और जो तरह तरह की समस्याएँ हैं, ठीक है, तो वो फेस करना पड़ेगी। अब ये जानवर जो परेशान हो रहे हैं तो ये जाएँगे कहाँ, रोड पे आएँगे, ठीक है, ये रोड पे आएँगे, तो मतलब कहीं ना कहीं क्या है कि एक जो बैलेंस नेचर का होता है ना वो आप डिस्टर्ब कर रहे हो इस तरह से जब आप इंट्रूड कर रहे हो तो, ठीक है। So this was all about the people of rain forest. आजकल लोग भी अब क्या है तो अमेज़न फॉरेस्ट में जो लोग पहले ट्राइब्स थे उन्हें बाहर निकल निकल के आना पड़ रहा है, कहीं कहीं काम करना पड़ रहा है, कंस्ट्रक्शन साइट्स में जा रहे हैं, सारी चीजें हो रही है। क्लियर? तो this was all about people of the rain forest, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई है। तो अब हमारा एक पार्ट पूरी तरह से कंप्लीट हुआ, ये ट्रॉपिकल वाला कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो अब जो Human Environment Interactions में जी सब ट्रॉपिकल रीजन जो है, तो सब ट्रॉपिकल रीजन के लिए एग्जांपल क्या बताया था मैंने आपको, गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन, तो उसे पढ़ेंगे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, एक वीडियो लेक्चर में पूरा कंप्लीट करेंगे। Fine, I hope you enjoyed it, ये सारी चीजें समझ में आई है आपको, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि magnet brains पे आप सारे सब्जेक्ट क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारा सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में बिल्कुल इसी तरह से, जैसा आपने एक टॉपिक पढ़ा ना, तो सारे सब्जेक्ट्स के चैप्टर, चैप्टर्स के टॉपिक, टॉपिक के सब टॉपिक, सारा सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है। मजेदार बात यह है कि ये free of cost video lectures हैं, तो जिन्हें आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो और घर बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। मजेदार बात है, करना क्या है आपको, शेयर करना है अपने जूनियर्स और सीनियर्स के साथ में, उन्हें भी बताइए प्लेटफॉर्म के बारे में। That's it. Next video lecture में अगले पार्ट के साथ में, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे life in the Ganga Brahmaputra basin. इस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं। देखिए हमारा जो चैप्टर है उसमें हमने आपको दो पिलर बताए थे, या फिर दो पार्ट्स में आप डिवाइड कर लो चैप्टर को। एक हम देखेंगे ट्रॉपिकल एरिया में लाइफ, दूसरा देखेंगे सब ट्रॉपिकल एरिया में लाइफ। ट्रॉपिकल एरिया में जो लाइफ होती है तो उसमें हमने क्या देखा, ट्रॉपिकल एरिया में जो लाइफ होती है तो उसमें हमने समझा कि किस तरह से अमेज़न बेसिन के एग्जाम्पल के थ्रू आप देख सकते हो कि हाँ ट्रॉपिकल एरिया में ऐसे लोग जीते थे, ये जीवन था लोगों का, ठीक है, मतलब आज भी जी रहे हैं, तो वहां का कल्चर क्या है, लोगों का रहने सहने का तरीका क्या है, उसकी Geography समझाई पूरी मैंने, वहां का क्लाइमेट कैसा होगा, ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। अब ठीक उसी तरह से हम एक कंपैरेटिव स्टडी करेंगे किस चीज की, life in the subtropical region. तो Human Environment Interactions में हम सब ट्रॉपिकल रीजन के बारे में पढ़ेंगे, समझेंगे। फाइन। अब देखो क्या है यहाँ पे, तो जैसे क्या है, एक गंगा रिवर है, एक ब्रह्मपुत्रा रिवर है। अब दोनों मिलके क्या बनाती है, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन बनाती है, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन बनाती है। ये पूरी गंगा रिवर, ये पूरी ब्रह्मपुत्रा रिवर, दोनों मिलेगी तो क्या बनाएगी, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन। आया समझ में ये? बोलो हाँ, ठीक है। अब ये गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन, तो इसकी Geography को जरा समझो थोड़ा सा, ठीक है, Geography समझने की कोशिश करना। सब ट्रॉपिकल कैसे हो गया, तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे नीचे क्या है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के नीचे नीचे ट्रॉपिकल, ठीक। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर ऊपर क्या है, तो ये है सब ट्रॉपिकल, फाइन। अब ये जो सब ट्रॉपिकल रीजन है ये वाला, क्योंकि सब ट्रॉपिकल रीजन में लाई करता है, इसीलिए हम इस बेसिन को, गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन को रेफरेंस में लेके इस टॉपिक को पढ़ने की कोशिश करेंगे। फाइन, आगे देखो क्या है, ठीक है। अब आगे अगली चीज है, it lies in the subtropical region, पता है हमें। अगला क्या है, the tributaries of river Ganga like the Ghaggar, the Son, the Chambal, the Gandak, the Kosi, ठीक है, and the tributaries of Brahmaputra drain it. अब क्या है, ये जो पूरा बेसिन बनता है ना, जिसे बेसिन कहते हैं हम, कैचमेंट एरिया जो रहता है, तो वो किससे बनता है पता है? एक तो मेन रिवर हो गई, तो मेन रिवर जैसे हो गई गंगा, ठीक है, मेन रिवर हो गई गंगा। अब गंगा रिवर में क्या है, गंगा रिवर में उसकी ट्रिब्यूटरीज, ट्रिब्यूटरीज डिस्ट्रीब्यूटरीज पहले भी बता चुका हूं, एक बार और समझाता हूं। देखो तो जैसे मेन रिवर जा रही है, मेन रिवर में अगर कोई रिवर आके मिल रही है, मतलब एक मेन रिवर में इफ, ठीक है, if the main river is receiving a tribute from another river, it is known as its tributary. Simple सी चीज ऐसे ध्यान रख लो, जो अपना पानी ले जाके ट्रिब्यूट करेगी वो ट्रिब्यूटरी हो गई है, ठीक है। तो ये ट्रिब्यूटरी। अब क्या होता है, तो जो बेसिन बनता है, तो गंगा रिवर की जितनी भी रिवर्स मिल रही है गंगा में, वो ट्रिब्यूटरीज गंगा की, वैसे ही ब्रह्मपुत्रा रिवर की जो ट्रिब्यूटरीज है, तो ब्रह्मपुत्रा में क्या देख लोगे आप, ब्रह्मपुत्रा में जैसे लोहित वगैरह जो होती है, तो इसकी ट्रिब्यूटरी है ब्रह्मपुत्रा रिवर की, ठीक है। ये ब्रह्मपुत्रा रिवर की ट्रिब्यूटरीज, ये सा, ये सारी रिवर्स मिलने के बाद में क्या करती है, बहते हुए जाती है और एक पूरा कैचमेंट एरिया बनाती है, जिसे हम गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन के नाम से, ओ गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन के नाम से जानते हैं, ठीक है। ये गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन है। आ गया समझ में गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन। अब देखो क्या है, तो इसकी Geography अगर हम समझे कि यहाँ पे और क्या क्या चीजें हैं, तो सिर्फ नदियां ही नहीं है ना, नदी के अलावा जैसे क्या है प्लेन एरियाज हैं, तो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स होते हैं। प्लेन्स क्या है कि जो न, जैसे ये नदी है, अब ये नदी क्या लाती है अपने साथ मिट्टी कण लाती है, ठीक है, तो ये मिट्टी वगैरह सब जमा हो जाती है ना, जो यहाँ पे डिपॉजिट हो जाती है, तो वो क्या बना देती है, एक प्लेन एरिया बना देती है। तो इस तरह से हर नदी के आजू बाजू में प्लेन एरियाज रहते हैं जो कि फर्टाइल रहते हैं, ठीक है। तो प्लेन्स हैं, माउंटेन्स हैं बहुत ज्यादा Geography में अगर हम देखेंगे ना, तो गंगा ब्रह्मपुत्रा वाला जो एरिया है, तो यहाँ पे ऐसा तो है, है नहीं कि कोई आ, भगवान ने किसी प्रकार का क्या कह सकते हैं कि नलवल खोल दिया है। यहाँ पे Geography के कारण ही नदियां हैं बहुत सारी। Geography क्या है कि यहाँ माउंटेन्स हैं बड़े बड़े, ठीक है, तो हिमालयाज हैं। अब ये हिमालयाज जो है, तो हिमालयाज में क्या ऊपर बर्फ जमती है, ग्लेशियर्स बन जाते हैं, वो ग्लेशियर से पानी मिलता रहता है, इस कारण से रिवर क्या हो जाती है, पेरिनियल हो जाती है, साल भर बहती रहती है, ठीक है। तो प्लेन्स है, माउंटेन्स है, ऑक्सबो लेक्स बनते हैं यहाँ पे, ठीक है। ऑक्सबो लेक्स इंटरेस्टिंग चीज है। ये रिवर्स क्या करती है, प्लेन एरिया में आने के बाद में इस तरह से बहुत ज्यादा मियांडर्स बनाती है, ठीक है। अब जब ये बहुत ज्यादा मियांडर्स बनाती है तो क्या होगा, मान लो कि किसी दिन बहुत तेजी से पानी आया और रिवर का एक लूप कट ऑफ हो गया, ठीक है, एक लूप कट ऑफ हो गया, वो पूरा मिट जाएगा, टच करूंगा तो। चलो फिर से समझा तो देखो क्या होता है कि हाँ अब सही रहेगा, ठीक है। ये रिवर के क्या है, इस तरह से बहुत सारे लूप्स बनते हैं। रिवर्स क्या करती है, मैंडर बनाते हुए चलती है ना रिवर, ऐसा तो नहीं कि सीधे सीधे जाएगी एकदम कि बस चलते रहो चलते रहो। रिवर क्या करेगी, बहुत सारे लूप्स बनाती है, मैंडर्स बनाती है, मोड़ होते हैं जो रिवर में। अब क्या होता है, तो ये मैंडर्स बन रहे हैं और किसी दिन क्या होता है कि रिवर अपना कोर्स अगर चेंज कर लेती है, ठीक है, ज्यादा बारिश वगैरह हो जाती है तो रिवर ने रास्ता चेंज कर लिया, तो ये जो ऊपर का ऐसा जो लूप रहता है, ठीक है, फिर मिट गया, ठीक है, चलो, तो ऊपर का जो लूप रहता है ना, ऊपर का ये जो लूप रहता है ये क्या अलग कट ऑफ हो जाता है उससे, ठीक है, बाहर निकल जाता है अलग। तो अब जब ये बाहर निकल जाता है ऐसा, तो देखो नदी ने जो सालों पहले क्या बनाया था, डिप्रेशन बनाया था, जो गड्ढा बनाया था वो तो रहेगा, ठीक है, तो यहाँ पे बारिश में पानी भर जाएगा इस तरह से, तो एक लेक बन जाता है ऐसा जो ऑक्स बो की तरह होता है। ऑक्स क्या होता है, तो ऑक्स तो पता ही है आपको, जैसे ये मान लो ड्राइंग पे आपको हंसना नहीं है, ठीक है, ये एक ऑक्स है, ये इसका मुंह है, ये इसके सिंग है, क्लियर। तो अब ये ऑक्स जो है, एक दो तीन चार, एक पूंछ, ठीक है, तो ऑक्सबो लेक में क्या होता है कि आप ऑक्स का ये बो देखो ना पीछे जो उसके कंधे पे रहता है, तो उसकी तरह दिखता है ये लेक, तो इसे इसलिए ऑक्सबो लेक कहा जाता है। फाइन, ये सारा सब कुछ हो गया। अब ये Geography है वहां की, तो मतलब ये सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, प्लेन्स देखने को मिलेंगे, माउंटेन्स देखने को मिलेंगे, ऑक्सबो लेक्स देखने को मिलेंगे। यहाँ पे मानसून टाइप ऑफ Climate होता है गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में। Climate समझ लो, देखो हमने वहां पे क्या देखा था कि वहां पे एक तरह से हम देखें तो इक्वेटोरियल एरिया होता है वहां पे, मतलब अमेज़न बेसिन में इक्वेटोरियल रीजन होता है, तो बहुत ज्यादा बारिश होती है वहां पे, ठीक है, तो वहां पे क्या है, रेन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या होगा, मानसून टाइप ऑफ Climate, क्योंकि हम देखते हैं कि टाइम के एक पीरियड में, मतलब साल के एक पीरियड में, यानी कि जो जुलाई अगस्त, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, तो इन टाइम पीरियड में क्या होता है, यहाँ पे बारिश होती है। क्यों? क्योंकि विंड्स जो आती हैं ओशियन से, ठीक है, तो साउथ वेस्ट विंड्स जो आती है वो क्या लेके आती है अपने साथ में, मॉइस्चर लेके आती है। वो मॉइस्चर जो लेके आती है तो मॉइस्चर प्रेसिपिटेट करते हुए जाती है, तो इस कारण से क्या होता है, यहाँ पे बारिश बहुत होती है हमारे यहाँ उन चार महीनों में। लेकिन अमेज़न बेसिन में तो क्या है कि बारह महीने बारिश होती रहती है। तो ये हमारे यहाँ की Geography है, मतलब गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन की Geography है, ठीक है। आगे देखो क्या आप यहाँ पे प्लेन्स हैं, तो जैसे प्लेन्स में, प्लेन्स का फायदा क्या है, they are suitable for agriculture, plain area है, फर्टाइल है, पानी भी है, खूब खेती करो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, cultivation of paddy, wheat, maize, sorghum, grams, millets, तरह तरह की सात सौ सतहत्तर प्रकार के अनाज हमारे देश में क्या किए जाते हैं, ग्रो किए जाते हैं। तो ये हमारी Geography का हमें एडवांटेज मिला। गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में लोगों की source of, main source of livelihood क्या रहा है एंशिएंट टाइम्स अगर देखते हैं तो आज चीजें बदल गई है, लेकिन पहले अधिकतर लोग क्या थे, एग्रीकल्चरल, मतलब एग्रीकल्चरली डिपेंडेंट होते थे, ठीक है, उनका main source of livelihood agriculture होता था। फाइन, अब क्या है, cash crops like sugar cane and jute are also grown, banana and tea plantation are also perform. तो कैश क्रॉप्स में जैसे शुगर केन ग्रो किया जाता है, जूट ग्रो किया जाता है, जूट और शुगर केन ऐसी क्रॉप्स हैं जिन्हें पानी बहुत लगता है, और क्योंकि उन एरियाज में बहुत सारी रिवर्स हैं तो पानी मिल जाता है, तो ये क्रॉप्स ग्रो की जाती है। उसके बाद में क्या है, बनाना एंड टी प्लांटेशन, ये परफॉर्म किया जाता है भैया, ठीक है। बनाना समझते हैं आप, केला, ठीक है। टी प्लांटेशन तो जैसे अब क्या होता है, असम वगैरह वाला जो एरिया है वहां पे इस तरह के हिल्स हैं, अब वो हिल्स जो है तो क्या है, स्लोप है बहुत ज्यादा, तो वहां पे ड्रिजल्स भी होते रहते हैं, मतलब बूंदाबांदी होती रहती है। तो जिस तरह का क्लाइमेट टी कल्टीवेशन के लिए चाहिए रहता है वैसा क्लाइमेट मिल जाता है फेवरेबल, तो यहाँ पे टी प्लांटेशन होते हैं बहुत ज्यादा, ठीक है। आगे क्या है, silk is produced through the cultivation of silk worms in parts of Bihar and Assam. और देखो तो अब इन्होंने बोला खेती तो सारी कर ली, अब क्या कर सकते हैं हम, सिल्क प्रोडक्शन कर सकते हैं। तो सिल्क वॉर्म्स वगैरह जो होते हैं, तो इस तरह से सिल्क वॉर्म्स को क्या किया जाता है, रियर किया जाता है, पाला जाता है। सोचो अब कीड़े को भी पाल लेते हैं हम, ठीक है। मलबरी लीव्स खिलाते हैं, मलबरी लीव्स, शहतूत खाया आपने? शहतूत एक छोटा सा खट्टा सा होता है, एकदम मजेदार चीज होती है वो, ठीक है। तो शहतूत खिला, शहतूत की पत्तियां खिलाते हैं, शहतूत हम खिलाते हैं, पत्तियां इनको खिलाते हैं, फिर ये हमें सिल्क देती है, क्लियर है। तो मलबरी लीव्स पे ये फीड करती है। और उसके बाद में जैसे पैडी कल्टीवेशन, तो अब देखो यहाँ पे पानी भरा हुआ दिख रहा है ये, ठीक है, ये पानी भरा हुआ दिख रहा है, तो बहुत ज्यादा पानी लगता है राइस कल्टीवेशन में, क्लियर। उसके बाद में हाँ और आगे बताता हूँ फीचर क्या है। अब वेजिटेशन की अगर बात करें कि किस प्रकार के पेड़ पौधे सारी चीजें पाई जाती है, तो ये देखो मैंने मेन सोर्स ऑफ लाइवलीहुड बता दिया, Geography से कनेक्ट कर दिया कि प्लेन एरिया है तो हमें क्या एडवांटेज है, ठीक है। अब आगे देखते हैं अगर तो यहाँ का वेजिटेशन कैसा है, किस तरह के पेड़ पौधे ये सारी चीजें पाई जाती है। तो the Ganga and Brahmaputra plains, ठीक है, plain have plain have the Ganga and Brahmaputra plain have tropical deciduous trees, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, ट्रॉपिकल डेसिडियस, ट्रॉपिकल डेसिडियस क्या होता है उसे समझना। तो अब हमारा कुछ पार्ट तो जैसे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से निकलता है तो ये पार्ट तो ट्रॉपिकल एरिया में आता है, ठीक है। अब ट्रॉपिकल एरिया में आता है तो यहाँ पे जैसे ज्यादा बारिश हो रही है वेस्टर्न घाट में, मान लो बारिश खूब हो रही है, तो यहाँ ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट होंगे क्योंकि बारिश ज्यादा हो रही है, तो यहाँ पे हमेशा हरे भरे रहने वाले पेड़ पाए जाएँगे। लेकिन अब इन एरियाज में उतनी बारिश नहीं होती, यहाँ डेसिडियस होते हैं थोड़े से, मतलब ऐसे पेड़ पौधे होते हैं जो क्या होता है कि जब बारिश नहीं रहती तो समर्स वगैरह में क्या कर देते हैं, अपनी लीव्स को शेड कर देते हैं, पत्तियाँ गिर जाती है। आपने देखा होगा ना जंगलों में पेड़ जो रहते हैं गर्मियों में क्या हो जाते हैं, पूरे बंजर से दिखने लगते हैं, तो वो लीव शेडिंग पीरियड होता है, ठीक है, वो अपनी लीव्स को शेड करते हैं। तो ये ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। Tropical deciduous trees grow in Ganga Brahmaputra plain along with teak, sal and peepal. तो ये पेड़ के एग्जांपल हो गए, टीक, साल, पीपल। पीपल का पेड़ होता है बड़ा सा बहुत, ठीक है, ये सारे पेड़ ग्रो होते हैं। फिर क्या होता है, thick bamboo groves are common in Brahmaputra plain. अब देखो क्या होता है, आपने अगर देखा होगा नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स कुछ कुछ मूवीज में जैसे आते हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स क्या है हमारे, तो ये भी देखो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स, ठीक है। तो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स ये हमारे ये वाले जो पार्ट है, मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, आसाम, सिक्किम, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश, तो ये सेवन सिस्टर्स हैं हमारी, ये वाले जो स्टेट्स हैं, इन स्टेट्स में क्या होता है, इन स्टेट्स में ब्रह्मपुत्रा रिवर बहते हुए आती है, मेनली आसाम में जैसे। तो ये जो स्टेट्स हैं यहाँ पे जो वेजिटेशन है ना, तो यहाँ का वेजिटेशन मेनली क्या है, यहाँ पे आप देखोगे बहुत सारे बैम्बू ग्रूव्स, जो बाँस होता है ना, बाँस समझते हो आप, बैम्बू बाँस को कहते हैं, तो वो बैम्बू ग्रूव्स ग्रो होते हैं। वो ऐसा पता है ग्रास होती है वो, अगर आप देखोगे बोटानिकली तो उस चीज को ग्रास की कैटेगरी में डाला गया है किसे, बैम्बू को, तो वो बहुत ज्यादा ग्रो हो जाते हैं बड़े बड़े। तो आप जो मैं बताना चाहता था मूवीज वगैरह में आप देखोगे तो अगर कहीं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट को दिखाया गया है, वहां की अगर क्लिपिंग्स है, तो वहां का वेजिटेशन आपको कैसा देखने को मिलेगा, वहां का वेजिटेशन आपको देखने को मिलेगा बहुत ज्यादा बुशेस हैं, बहुत सारा, बहुत ज्यादा क्या है, पेड़ पौधे हैं, और पेड़ पौधों में आपको बैम्बू ही बैम्बू दिखना है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद में क्या है, the delta area is covered with mangrove forest. हाँ जी, मैंग्रोव फॉरेस्ट आ गया, पहले फॉरेस्ट दिखा देता हूं। अब जितने लोगों को आज तक ये गलतफहमी थी कि मैंग्रोव फॉरेस्ट में कहीं मैंगो वैंगो लगते होंगे, तो मैंगो नहीं है यहाँ पे, ठीक है। मैंग्रोव फॉरेस्ट में क्या होता है, तो इस तरह से आप देखोगे ओशियन जो कोस्टल रीजन होता है, जो समुद्री तट होता है, तो समुद्र वाले रीजन में क्या होता है, समुद्र वाले रीजन में इस तरह से पेड़ जो रहते हैं तो वो पेड़ ग्रो होते हैं, इनकी रूट जो रहती है, ऐसे पेड़ जिनकी जड़ें जमीन से ऊपर होती है, ठीक है। अब यहाँ तो जमीन क्या है, समुद्र रहता है ना, तो हाई टाइड्स लो टाइड्स होती रहती है, तो समुद्र के कारण क्या होता है, समुद्र के कारण यहाँ पे पानी जो है तो वो अलग तरह से कभी चढ़ता है बढ़ता है, और ये पेड़ जो रहते हैं तो आपस में इंटरलॉक्ड रहते हैं ऐसे, ये इनकी जड़ें जो हैं तो बहुत सारे एक मतलब नेचुरल बाउंड्री हो जाती है, ये पेड़ निकल गए ऊपर और इनकी जड़ें आपस में से जुड़ी हुई रहती है, ठीक है। तो ये ये ऊपर पौधा है, ठीक है, ये जड़ें और पानी यहाँ तक जैसे डूबा रहता है कभी, ठीक है, कभी क्या होता है पानी का लेवल यहाँ होता है तो जड़ें हमें दिखने लगती है। तो इस तरह से क्या होता है, ग्रो होते हैं मैंग्रोव्स। ये फोटो में देख लो, आपको समझ आएगा कि जड़ें यहाँ है, पानी नीचे, ठीक है। अब एक जब हाई टाइड होगी तो पानी यहाँ तक आ जाएगा, क्लियर। तो मैंग्रोव वेजिटेशन ये सारी चीजें पाई जाती है। अब देखो क्या है आगे, in in parts of Uttarakhand, Sikkim and Arunachal Pradesh coniferous trees like pine, deodar and fir can be seen. अब देखो क्या है, अगर आप इंडिया में देखते हैं गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन को, चलो यहां पे दिखाता हूं मैं, गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन को देखते हो तो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में आ, मतलब गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन जो है तो इसमें प्लेन एरिया आ गया ये वाला, चलो प्लेन आ गया, ठीक है। प्लेन के बाद में हमने क्या देखा कि ये यहाँ पे माउंटेनियस एरियाज भी है, नेपाल वगैरह, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड जो है, ठीक है, सिक्किम जो है, तो ये एरिया ऐसा है गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन का जहां पे क्या है, पहाड़ है। अब पहाड़ पे आप जैसे जैसे ऊपर बढ़ते जाओगे तो वहां वेजिटेशन बदलते जाएगा, ठीक। अब जब वहां पे आप ऊपर जाते जाओगे वेजिटेशन बदलते जाएगा, ये मैंने आपको समझाया है सारी चीजें वेजिटेशन वाले चैप्टर में, क्लियर। तो अब जब क्या होता है वेजिटेशन बदलते जाता है तो वहां पे ऐसा नहीं करना है, हम आपको ऐसे मतलब इस तरह से रिएक्ट नहीं करना, मुझे पता है कुछ लोग सोच रहे होंगे कब पढ़ाया था, तो ध्यान करो जब हमने अलग अलग वेजिटेशन जोन्स पढ़े थे वर्ल्ड के, तो मैं खास करके इंडिया के जब पढ़े थे मैंने आपको समझाया था कि जैसे जैसे आप जमीन से ऊपर जाओगे ना तो आपका वेजिटेशन बदलने लगता है, तो वहां पे कोनिफेरस फॉरेस्ट वगैरह ये सारी चीजें इस तरह के पेड़ देखने को मिलेंगे, क्लियर। तो वही हुआ यहाँ पे कि अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, इन पार्ट्स में क्या देखने को मिलेगा आपको? कोनीफेरस ट्री, मतलब इस तरह के पेड़ जिनके आ, कोन बन जाते हैं ना, जो पेड़ क्रिसमस ट्री टाइप टाइप से, तो पाइन हो गया, देवदार हो गया, फिर हो गया, इस तरह के पेड़ देखने को मिलता है, ठीक है। आगे क्या है, आगे ये है, तो ये मैंग्रोव्स हो गया, पैडी कल्टीवेशन, ये सारी चीजें मैंने आपको बता दी है। अब वाइल्ड लाइफ की अगर बात करें हम, तो वेजिटेशन हो गया, Climate हो गया, वहां के लोगों का काम क्या होता है, सोर्स ऑफ लाइवलीहुड, ये सब कुछ देख लिया आपने। अभी तक जो पढ़ा था इस चैप्टर में, जो हमने आ, कह सकते हैं ये वाला ट्रॉपिकल रीजन का जो पार्ट पढ़ा था, उसमें अलग अलग टॉपिक दिए थे बुक में, ये वाला एक साथ दिया है पूरा गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन का, तो एक साथ पढ़ेंगे हम, ठीक है। अब वेजिटेशन में, वाइल्ड लाइफ में क्या है देखो, तो elephants, tiger, deer, monkey are common, सारे सब कुछ देखे हुए आपने, ठीक है। The one horn rhinoceros is found in Brahmaputra plain, तो काजीरंगा नेशनल पार्क सुना है, काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में, तो वहां पे वन हॉर्न राइनोसोरस मतलब एक नाक वाला, ठीक है, एक सिंग वाला राइनोसोरस, ये बड़ा सा खतरनाक सा दिखने वाला, लेकिन आ, बल्कि दिखता है लेकिन मासूम भी लगता है मुझे तो ये, ठीक है, और होता भी है मासूम प्यारा सा, ठीक है, ये पाया जाता है। फिर क्या है, Bengal tiger, crocodile, alligator are found in delta area. अब ये कहीं से कहीं तक मासूम नहीं लगते हैं, और ठीक, तो ये भी पाए जाते हैं डेल्टा रीजन में, नदियों के किनारे पे अगर आप देखोगे तो ये आपको अपना मुंह खोलते हुए दिख जाएंगे, बस पास मत चले जाना उनके गलती से भी। तो ये सारे जानवर क्या होते हैं, ये सारे जानवर देखने को मिलते हैं। Wild life, rich wild life, जिस तरह से हमने अमेज़न बेसिन का देखा था, वहां पे जितनी रिच वाइल्ड लाइफ थी, वहीं यहां पे भी उतनी ही रिच वाइल्ड लाइफ देखने को मिलती है। क्लियर। अब क्या होता है, variety of fish are are found here, ठीक है, लिखने में कुछ कुछ गड़बड़ करते हैं यहाँ पे जो बैठते हैं ये। अब क्या होता है, varieties of fish are found here such as the rohu, ठीक है, कटला एंड हिल्सा। तो ये फिश की भी अगर आप देखोगे तो दोनों ब्रैकिश भी और फ्रेश वाटर भी, ठीक है, क्योंकि अब ये गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है तो अल्टीमेटली कहां जाने वाला है, गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन अगर देखोगे आप तो समुद्र में जाके मिलेगा ये, ठीक है, समुद्र में जाके बे ऑफ बंगाल में। अब क्या होता है, तो यहाँ पे मछलियां कुछ ऐसी भी जो अंदर की तरफ माइग्रेट कर जाती है, तो ब्रैकिश वाटर फिश भी कहलाती है, ठीक है, मतलब जो खारे पानी में पाई जाती है। उसके बाद में फ्रेश वाटर फिश, फिश भी पाई जाती है, तो रोहू वगैरह जो होती है इनकी मार्केट में डिमांड भी बहुत ज्यादा होती है, मैं नहीं खाता हूं फिर भी पता है मुझे। अब देखो क्या है, तो ये सारी मछलियां पाई जाती है यहाँ पे। Clear. Develop transportation in basin. अब देखो क्या है, मैंने आपको ट्रांसपोर्ट ट्रेड कम्युनिकेशन वाला जो चैप्टर था, trade transport, wait a second, settlement, transport और कम्युनिकेशन, ये वाला जो चैप्टर था, तो इस चैप्टर में बताया भी था कि क्या होता है कि वाटरवेज में अब दो तरह के, इनलैंड और क्या होते हैं, सी रूट्स होते हैं। तो इनलैंड वाटरवेज जो होते हैं, तो अब क्योंकि दो दो नदियां हैं, दो नदी बड़ी है, लेकिन इसके अलावा भी जैसे यमुना भी एक बड़ी नदी है, ब्रह्मपुत्रा से जो मतलब गंगा में जो जाके मिल रही है, तो ये बड़ी बड़ी जो रिवर्स है, इन रिवर्स पे क्या होता है, आसान, बहुत आसानी से बोट्स वगैरह जो है, ठीक है, तो वाटरवेज डेवलप किए जा सकते हो, डेवलप किए गए हैं। और यहाँ पे क्या चलता है, तो डेवलप्ड ट्रांसपोर्टेशन है यहाँ पे, ये पूरा जो बेसिन है यहाँ पे बहुत ज्यादा डेवलप्ड ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम है, तो बहुत सारी बोट्स वगैरह क्या करती है, चलती है यहाँ पे। क्लियर है। अब ये जो एरिया है गंगा ब्रह्मपुत्र वाला, ये बहुत ज्यादा टूरिज्म को भी रिसीव करता है, टूरिस्ट को भी अट्रैक्ट करता है। वर्ल्ड वाइड से क्या देखने को मिलता है, टूरिस्ट आते हैं, और डोमेस्टिकली भी लोग जो है तो जैसे मथुरा वृंदावन वगैरह यहाँ घूमते फिरते रहते हैं, ठीक है। तो दोनों नेचर, अब जैसे आप नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में जाओगे तो सिक्किम वगैरह, आसाम वगैरह, वहां पे दार्जिलिंग वार्जिलिंग लोग घूमते हैं, तो नेचुरल ब्यूटी के कारण भी और रिलीजियस पर्पस के कारण भी, ठीक है, बहुत सारे मंदिर मंदिर वगैरह ये सारा सब कुछ है। तो इन सारी चीजों के चलते टूरिज्म भी जो है यहाँ पे बहुत ज्यादा ग्रो कर गया, ठीक। टूरिज्म भी गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन में बहुत एक बड़े स्केल पे ग्रो करा है। नेक्स्ट पॉपुलेशन। अब देखो ये पॉपुलेशन क्या है, एक चैलेंज बन जाती है, लेकिन हमने देखा सारा सब कुछ काशी वाराणसी वगैरह में लोग घूमने जा रहे हैं, लोग सेटल भी हो रहे हैं। उत्तर प्रदेश आपको पता है हमारी कंट्री का सबसे ज्यादा पॉपुलेटेड स्टेट है, ठीक है, सबसे ज्यादा पॉपुलर स्टेट है, पॉपुलेशन बहुत ज्यादा उत्तर प्रदेश की। अब उत्तर प्रदेश की पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है तो आप ये मत सोचो कि बहुत ज्यादा पॉपुलेशन तो बढ़िया चाइना को मारपीट के आ जाएंगे हम लोग, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो पॉपुलेशन चैलेंज बन रही है, क्यों? क्योंकि पॉपुलेशन के कर, क्या कर रही है, कहीं ना कहीं पॉल्यूशन फैला रही है। पॉपुलेशन पॉल्यूशन कैसे फैला रही है कि आप देखते हो कि रिलीजियस एक्टिविटीज हो रही है, लोग रिलीजियस, रिलीजियस टूरिज्म के नाम पे जा रहे हैं, घूमने जा रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं, अपना कचरा तो सारा वहीं नदी तालाबों में फेंक दे रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये पॉपुलेशन जो है वो एक पॉल्यूशन भी क्रिएट कर रही है, ठीक है। अब ये देखो ट्रांसपोर्टेशन, इनलैंड ट्रांसपोर्टेशन जैसे डेवलप हो गया, ठीक है। उसके बाद में क्या है, बहुत सारी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी है। मैंने आपको बताया कि वाइल्ड लाइफ है यहाँ पे, टाइगर वगैरह सब कुछ पाए जाते हैं। तो ये जो फॉरेस्टेड ट्रैक्स हैं वहां पे wild life sanctuaries, national park वगैरह बना दिए गए हैं। तो जैसे काजीरंगा एक बताया, दूसरा मानस है, मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। फिर ये रिलीजियस टूरिज्म को अट्रैक्ट करता तो वाराणसी घाट, ठीक। ये सारी क्या है हमारे देश में ब्यूटी है। और ब्यूटी के अलावा हम जो देखेंगे तो Geography के पर्सपेक्टिव से मैंने आपको Human Environment समझाया कि गंगा ब्रह्मपुत्रा में किस तरह का Human Environment देखने को मिलता है। फाइनली खत्म, ठीक है। तो ये टॉपिक था, पूरा बड़ा था, समझा दिया सारी चीजें। I hope आपको समझ में आई है। किसी प्रकार का डाउट है तो क्या करना है, कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। फाइन। अब आपने जिस तरह से Geography पढ़ा है तो Geography के साथ साथ में आप क्या कर सकते हैं, दूसरे सब्जेक्ट्स, दूसरे सब्जेक्ट्स जैसे आपका साइंस है, ठीक है, सिविक्स है, हिस्ट्री है, ये सारी चीजें, मैथ्स है, तो ये सारा सब कुछ क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से Magnet Brains पे पढ़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि Magnet Brains पे, Magnet Brains और एकमात्र ऐसा चैनल है जो फ्री ऑफ कॉस्ट क्या कर रहा है, आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा है, कंप्लीट वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कर रहा है। ऐसा नहीं कि एक चैप्टर दो चैप्टर आधा पूरा, ठीक है, वो कंप्लीट वीडियो लेक्चर प्रोवाइड कर रहा है फॉर क्लास फोर्थ, फोर्थ ही नहीं, fourth, fifth, six, seventh, fourth से लगा के ट्वेल्थ तक। तो मतलब अगर आप अभी सेवंथ में हो तो चिंता छोड़ दो कि आपकी ट्वेल्थ तक की पढ़ाई कैसे होगी, ट्वेल्थ तक की पढ़ाई Magnet Brains पे होगी, सारी चीजें आप पढ़ सकते हैं, ठीक, फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं वीडियो लेक्चर्स, क्योंकि सारे यूट्यूब पे और वेबसाइट पे अवेलेबल है। क्लियर है? आपको क्या करना है, आपको अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है, हमारी जो कम्युनिटी, हमारी जो फैमिली है, इसे बड़ा करना है और, ठीक है। ये सारा सब कुछ मुझे आपको बताना था। I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई है। ये लास्ट वीडियो लेक्चर नहीं है, क्यों? क्योंकि अभी Do You Know फैक्ट्स जो चैप्टर के हैं वो सारे सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर तक के लिए क्या करना है, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम Do You Know facts discuss करने वाले हैं। किस चैप्टर से? तो जिस चैप्टर को हम थ्योरी पार्ट पे पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। जी हाँ, हमारा जो चैप्टर है Human Environment Interactions, the tropical and sub tropical region. Chapter का नाम इतना बड़ा है, ऐसा लगता है कि आंसर याद करना पड़ रहा है एक पूरा, ठीक। तो अब इस चैप्टर को हमने पढ़ लिया है पूरा, मजे की बात यह है तो सारे टॉपिक, सब टॉपिक सब कुछ कंप्लीट हो गया है। लेकिन आपको पता है कि कुछ Do You Know facts box वगैरह दिए रहते हैं। अब ये जो फैक्ट्स है इंटरेस्टिंग होते हैं, पढ़ने में भी मजा आता है, साथ ही साथ वन मार्क्स में कभी-कभी जो चालाक टीचर होते हैं ना, मेरी तरह नहीं, ठीक है, तो वो क्या करते हैं, वो वन मार्क्स के क्वेश्चन जो है तो यहाँ बॉक्स से बना के दे देते हैं, और ये बहुत अच्छा होता था कि आपको एक एक्स्ट्रा डिटेल जानने का मौका मिले, ठीक है। तो अब ये जो वन मार्क्स के क्वेश्चन यहां से अगर आते हैं, आपके टीचर इतना सोचते हैं आपके बारे में, और अगर वो वन मार्क्स के क्वेश्चन देते हैं तो, तो क्या होता है, तो आपको ये चीजें पढ़ना भी जरूरी है। तो अब हम इस वीडियो लेक्चर में वही सारा सब कुछ पढ़ने वाले हैं। फाइन, देखिए क्या है। तो when Spanish explorers discovered the Amazon river, पहला फैक्ट जो मैं आपको बता रहा हूं, पहला जो Do You Know बॉक्स है उसको समझा रहा हूं मैं। तो स्पेनिश एक्सप्लोरर्स मतलब क्या है, स्पेन से जब लोग निकले होंगे, ठीक है, स्पेन से एक बार एक्सप्लोरर्स मतलब क्या, लोग ढूंढने के लिए कुछ कुछ चीजें निकले थे। तो स्पेनिश एक्सप्लोरर्स जब स्पेन से निकले और वो अमेज़न रिवर को जब देखते हैं, बोलते हैं कि हाँ ये हमने डिस्कवरी कर, अ, डिस्कवरी कर ली, हाँ कि एक ये रिवर है, इसका नाम अमेज़न रखेंगे। लेकिन अमेज़न क्यों रखेंगे, उसके पीछे कारण, ठीक है। तो, अ, they were attacked by the group of local tribes wearing headgears and grass skirts, ठीक है। तो उन्हें एक ट्राइबल ग्रुप ने अटैक करा, जो कैसे हैं, जैसे हम सोचते हैं ट्राइब्स के बारे में, हेडगियर्स वगैरह पहना हो, स्कर्ट वगैरह लगाई हो, पत्ते वत्ते के कपड़े, और उन्होंने अटैक करा स्पेनिश एक्सप्लोरर्स के ऊपर। These people reminded them of the fierce tribe. Fierce मतलब क्या है, बहुत भयंकर, फिरोशियस जिसे कहते हैं ना। तो fierce tribes of, uh, women warrior known as, uh, known in ancient Roman Empire as Amazons, hence name Amazon. तो मतलब जब इन लोगों के ऊपर उन ट्राइबल ग्रुप्स ने, आदिवासियों ने हमला करा, तो इन स्पेनिश एक्सप्लोरर्स को किसकी याद आई पता है? एंशिएंट रोमन में जो इनकी एंशिएंट रोमन हिस्ट्री है ना, तो उसमें, अ, इसी प्रकार के एक बहुत भयंकर ट्राइब के बारे में जिक्र किया गया है, अमेज़न, ठीक है। तो उन ट्राइबल ग्रुप को अमेज़न कहा जाता, तो इन्होंने उस एरिया का नाम, उस फॉरेस्ट का नाम, उस नदी का नाम, अ, अमेज़न रिवर रख दिया, है ना। इंटरेस्टिंग चीज। आगे देखो क्या है, याद रखना है, जीवन भर काम आती है चीजें। आप कभी बात करते करते आपको मतलब ऐसे आप एक इनडेप्थ पर्सपेक्टिव जब बताते हो लोगों को तो ऐसा लगता है कि हाँ यार बंदे को पता है, ठीक। आगे क्या है, अब देखो Terraces are built on steep slopes to create flat surface on which crops are grown. The slope is removed so that water does not run off rapidly. इसको ऐसे समझो, जैसे अब ये तो मैंने आपको अमेजोनियन ट्राइब्स के बारे में बताया, तो इस तरह से खतरनाक लोग होते हैं, क्लियर, दिल के बड़े अच्छे होते हैं ट्राइबल कम्युनिटी, ये चीज आपको हमेशा ध्यान रखना होगी। अब टेरेस कल्टीवेशन को अगर समझे तो ये जैसे पहाड़ था पूरा पहले, अब क्या होगा, यहाँ पे आपको बैठाऊँगा मैं और धक्का दूँगा ऐसे, तो आप क्या हो जाओगे, गोल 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 रोल होते होते सीधे नीचे आ जाओगे। क्यों? क्योंकि पूरा स्लोप है। लेकिन यही पहाड़ों में जब आप क्या कर देते हो, ऐसे आ, जो स्लोप है उसको क्लियर ऑफ कर देते हो, मिट्टी को काट देते हो, जैसे यहाँ पे देखो आप, तो यहाँ पे क्या कर दिया उन्होंने, इतना काट दिया है सब कुछ, तो अब ये क्या हो गया, एक फ्लैट लैंड की तरह बन गया, थोड़ा सा यहाँ पे फ्लैट है, फिर उससे ऊपर जाओगे फिर फ्लैट है, तो ये सीढ़ियों की तरह बन गया ना। तो इस पे क्या होता है, खेती करना आसान हो जाता है। देखो इस पे आप क्या कर सकते हो, क्रॉप्स ग्रो कर सकते हो, so that the water does not run off. पानी अगर पूरा स्लोप रहता तो यहाँ गिरता पानी बह के सीधे नीचे जाता, जैसे आप नीचे आए हो, क्लियर। तो उस तरह से क्या है कि पानी रुकता नहीं, लेकिन अभी जब आपने स्टीप्स काट दिए, उसमें टेरेस बना दिए, तो उससे क्या हो जाएगा, पानी रुक जाएगा, water will not run off directly. तो ये हो गया एक चीज। अगला क्या है, अगला इधर देखो ब्रोमिलियाड्स के बारे में, ठीक है, तो पीछे है अभी तो, हाँ, तो bromeliads are special plants that store water in their leaves. मैंने आपको जब अमेज़न रेन फॉरेस्ट के बारे में बता रहा था तो बताया था किस तरह का वेजिटेशन पाया जाता है, तो जिस तरह का वेजिटेशन पाया जाता है उसमें ब्रोमिलियाड्स भी शामिल होते हैं। ब्रोमिलियाड्स एक तरह का क्या है, प्लांट है जो पानी को क्या करता है, स्टोर करता है, store water in their leaves. Animals like frogs use these pockets of water for laying their eggs, ठीक है। तो ये जैसे ब्रोमिलियाड्स है तो ये अपनी लीव्स में, मोटी सी लीव्स होती है, इसके अंदर पानी को स्टोर करके रखता है, पानी को स्टोर करके रखता है। तो अब क्या होता है, जैसे जो छोटे छोटे से जानवर होते हैं जो घुस जाते हैं इन पत्तियों के बीच में, जैसे फ्रॉग्स हो गया, तो वो अपने अंडे दे देते हैं यहाँ पे, बोलते हैं कि आपका घर है, लो हमारे बच्चों को पाल लेना इसमें, ठीक है, इस तरह से। अब यहाँ पे एक डॉल्फिन आएगी, डॉल्फिन का नाम पता है क्या है, सूसू, ठीक है। अब इसके बारे में कुछ जानते हैं, चलो। तो the, the, uh, in the fresh water of river Ganga and river Brahmaputra a variety of dolphin locally called shushu, ठीक है। तो ये जो डॉल्फिन होती है also called as blind dolphin, इसे ब्लाइंड डॉल्फिन भी कहा जाता है क्योंकि ये क्या करती है, अ, मतलब बहुत अपने ही डायरेक्शन में चलती है, ठीक, ऐसा लगता है इसे दिख नहीं रहा है चीजें, clear. Is found the presence of shushu in is an indicator of healthy, uh, health of the river. The untreated industrial and urban waste with high amount of chemical are killing this species. देखो आपको डॉल्फिन को देख के बड़ा ऐसा सेटिस्फाइंग सा लगता है कि हाँ बड़ा सुंदर सा जानवर है, क्लियर है। तो ये डॉल्फिन है, इसकी आँखें जो बहुत बारीक होती है, बहुत बारीक, तो इसी कारण से इसे ब्लाइंड डॉल्फिन भी कहा जाता है। अब देखो क्या है, ये जहाँ पे देखने को मिलेगी इसका मतलब क्या है कि वहाँ का पानी शुद्ध है, निर्मल है, साफ है। अब क्या होता है, ओरिजिनली ये डॉल्फिन जो है, ब्लाइंड डॉल्फिन जिसे शुशु कहा जाता है, तो वो कहाँ देखने को मिलती है, वो देखने को मिलती है गंगा ब्रह्म-, गंगा रिवर में। लेकिन अब क्या होता जा रहा है, जैसे धीरे धीरे इंडस्ट्रीज ग्रो करते जा रही है और इंडस्ट्रीज ने पूरे पानी को पल्यूट कर दिया है, तो उसके चलते क्या है कि ये जो डॉल्फिन अब बहुत कम दिखने लगी। मतलब क्या है इसका इंडिकेटर, क्या है ये, क्या इंडिकेट करना चाह रहा है, ये इंडिकेट करना चाह रहा है कि पानी अब खराब होते जा रहा है नदियों का। और कौन खराब कर रहा है, तो हमारी सो कॉल्ड इंडस्ट्रीज जिन पे हम क्या करते हैं, गर्व करते हैं कि हमने बहुत ज्यादा डेवलपमेंट कर लिया है। फाइन, आगे क्या है, to accelerate the efforts to achieve universal sanitation coverage and to put force on sanitation, the Prime Minister of India launch the Swachh Bharat Mission on second October 2014। ये तो सब जानते हैं आप, ठीक है। हमारे प्राइम मिनिस्टर, अ, श्री नरेंद्र मोदी जी ने क्या किया, तो सेकेंड ऑफ अक्टूबर 2014 पे उन्होंने एक प्रोग्राम लॉन्च किया, स्वच्छ भारत मिशन। अब ये जो स्वच्छ भारत मिशन लॉन्च किया तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, इस मिशन का ऑब्जेक्टिव सिंपल सा, सीधा सा, सटीक सा ये है कि सैनिटेशन फैसिलिटी को इंप्रूव किया जाए देश में, ठीक है। लोगों के पास में क्या हो, लोगों के पास में, अ, ज-, देख सकते हैं तो क्या एक प्रॉपर फैसिलिटी हो, अ, प्रॉपर फैसिलिटी, प्रॉपर बाथरूम्स वगैरह, ये सारी चीजें हो, ताकि क्या हो, हम ओपन डिफिकेशन वगैरह या फिर उससे जुड़ी हुई जितनी भी समस्याएँ, जो लोग बाहर टॉयलेट जाते हैं तो जो प्रॉब्लम्स क्रिएट होती है उससे हम क्या कर सकें, देश को, अ, छुटकारा दिला सके। अब आप बोलोगे ये ह्यूमन इन्वायरमेंट वाले चैप्टर में क्यों पढ़ रहे हैं हम, तो ये इसमें इसलिए पढ़ना है क्योंकि जैसे हम जो देख रहे हैं कि नदियां वगैरह जो पल्यूट हो रही है उससे, ठीक है, मैंने आपको बताया था ना लास्ट, अ, वीडियो लेक्चर में, जो लास्ट में एकदम टॉपिक्स बताए थे कि पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो रहा है, पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉल्यूशन हो रहा है, तो पॉल्यूशन का कारण एक ये भी है, इसे कंट्रोल किया जाए, ठीक है। To conserve the river Ganga, Namami Ganga programme has been initiated. अब जैसे मैंने आपको बताया कि गंगा रिवर क्या हो रही है, गंगा रिवर बहुत ज्यादा पल्यूट हो रही है, ठीक, पॉपुलेशन बढ़ती है तो गंगा ब्रह्मपुत्रा बेसिन में बहुत सारी इंडस्ट्रीज आ रही है, जैसे सुशु डॉल्फिन का भी मैंने आपको बताया, तो वो जो डॉल्फिन, ब्लाइंड डॉल्फिन हमारी क्या हो रही है, अगर खतरे में है तो उसके पीछे कारण कहीं ना कहीं पॉल्यूशन है। तो गंगा रिवर को साफ करने के लिए नमामि गंगा प्रोग्राम जो है, नमामि गंगा, अ, प्रोग्राम ये है हमारी कंट्री में लॉन्च किया गया है, ठीक। आगे क्या है, स्लैश एंड बर्न। अब ये स्लैश एंड बर्न भी समझ लो, तो slash and burn is a way of cultivating land, ये मैंने आपको बता चुका हूं, वैसे एक बार और बता देता हूं, Do You Know फैक्ट में आया है तो, कि स्लैश एंड बर्न क्या होता है। जैसे हमने देखा कि जो, अ, ट्राइबल, अ, पीपल हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट में, या फिर हम बात करते हैं कहाँ की ट्रॉपिकल एरिया में, जैसे अमेज़न बेसिन है, तो वहां पे जो ट्राइब्स हैं वो स्लैश एंड बर्न परफॉर्म करते हैं। होता क्या चीज है देखो, तो slash and burn is a way of cultivating land where farmers clear a piece of land by slashing और cutting down trees and bushes. पेड़ को काट पीट जा, काट दिया जाता है, ठीक है। These are then burnt which releases the nutrients into the soil, और फिर इन पेड़ों को क्या किया जाता है, काटने के बाद में जला दिया जाता है, जिससे क्या होता है सॉइल में न्यूट्रिएंट्स आते हैं, ठीक है। Now crops are grown in this cleared field for few years, और फिर क्या होता है, फिर कुछ सालों तक के लिए इसमें क्रॉप्स ग्रो की जाती है। आगे समझ में, now crops are grown in this cleared field for a few years after repeatedly using the patch of land. अब ये जैसे जंगल था, ठीक है, इससे ज्यादा बेहतर समझ आएगा ना। अब देखो क्या है, जंगल था, काट दिया, इसमें आग लगा दी, आग लगाने के बाद में क्या होगा, न्यूट्रिएंट सारे जमीन में मिल जाएँगे, ठीक है, अंकल जला रहे हैं जैसे सब कुछ, न्यूट्रिएंट सब मिल जाएँगे। तो अब क्या होगा, इस, इस पैच ऑफ लैंड पे खेती की जाएगी, खेती करेंगे कुछ सालों तक, ठीक है। After repeatedly using the patch of land the soil loses its nutrients. तो अब आपने पेड़ एक बार जलाए थे, एक बार उसके अंदर ऐश मिली थी, राख मिली थी, अब वो न्यूट्रिएंट्स जब खत्म हो जाएँगे तब क्या करेंगे, सो इट इज अबेंडेंट, उस जमीन को खाली छोड़ते हैं। Then they clear another plot of land to plant, फिर उसी तरह से दूसरी प्रोसेस, तो दूसरा प्लॉट ऑफ लैंड देखेंगे, वहाँ पेड़ काटेंगे, आग लगाएँगे, वहाँ खेती करेंगे कुछ सालों तक। ये होता है slash and burn, slash burn, खेती करो आगे बढ़ो, ठीक है, वो चीज रहती है। तो in the mean time young trees grow in the old field, ठीक है, in this way soil fertility is restored. अब देखो क्या हो गया, जिस पेड़ को, जिस जगह को उन्होंने खाली छोड़ा था ना, तो वहाँ पे फिर से पेड़ उगाएँगे अब, ठीक है, नेचर कितना प्यारा होता है। अब वहाँ फिर से पेड़ उगेंगे, वो पेड़ फिर से क्या हो जाएँगे, घने हो जाएँगे, और ये लोग दूसरे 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 प्लॉट पे घूमते रहेंगे, और फिर एक दिन वापस घूम के शायद हो सकता है उसी प्लॉट पे आ जाए। तो सॉइल अपनी फर्टिलिटी को रीगेन कर लेता है, अपने न्यूट्रिएंट्स को रीगेन कर लेता है उतने समय तक। ये कम पॉपुलेशन में अच्छी चीज है, लेकिन पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो आप ऐसे पेड़ नहीं काट सकते हो, ठीक है, और अधिकतर ट्राइब्स परफॉर्म करते हैं। तो in the mean time young trees grow in the old field, in this way soil fertility is restored, people can then return to it and start cultivating it again, फिर से उसको वापस कल्टीवेट किया जा सकता है, ठीक है, ये मैंने आपको बताया। और अब इसी के साथ हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट, चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया है, ठीक है। तो पूरा कैसे कंप्लीट हो गया, हमने Do You Know फैक्ट्स भी पढ़ लिए, Do You Know फैक्ट्स के साथ साथ में जो थ्योरी में जितने भी टॉपिक्स थे सब कुछ पढ़ लिए। एक चीज रह गई है अभी, क्या रह गई है, तो जी हाँ, अभी हमने क्वेश्चन आंसर्स तो पढ़े नहीं है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में क्या करने वाले हैं, जितने भी NCERT क्वेश्चंस हैं, तो NCERT क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस जो है वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले चैप्टर फिर हम कहेंगे कि हाँ पूरा एकदम कंप्लीट हो गया है। बाकी थ्योरी पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होता है। I hope you enjoyed the chapter, सारी चीजें आपको समझ में आई है। एक और इंटरेस्टिंग चीज क्या है कि जिस तरह से ये चैप्टर एंजॉय करा है, ये सब्जेक्ट एंजॉय करा है, तो ये क्लास एंजॉय करिए, तो उसी तरह से magnet brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, सभी चैप्टर्स के टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में अवेलेबल है, यूट्यूब चैनल पे भी, वेबसाइट पे भी। आप क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से घर बैठे बैठे अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। मजेदार चीज कि ये सारे video lectures free of cost available है, तो फ्री में देखो, पढ़ो, सिलेबस कंप्लीट करो, टेंशन क्यों लेते हो, ठीक है। ये सारा सब कुछ मैंने आपको बताया है। I hope you enjoy it. Next video lecture में हम क्या करने वाले हैं, NCERT सॉल्यूशंस डिस्कस करने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम NCERT सॉल्यूशंस डिस्कस करने वाले हैं। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को थ्योरी पार्ट पे हम पूरी तरह से कंप्लीट कर चुके हैं। Class 7th Geography का चैप्टर, चैप्टर है Human Environment Interactions. और अब इस बार मैंने ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल लिखा नहीं है इंटेंशनली, क्योंकि अब आपको भी याद हो गया है, मुझे भी याद हो गया कि हाँ, हम Human Environment Interactions को अगर पढ़ रहे हैं तो हम ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं। फाइन। अब देखिए क्या है, तो चैप्टर तो कंप्लीट हो गया। अब NCERT क्वेश्चंस आपके पास भी है, मेरे पास भी है, आपके पास आंसर्स नहीं है, मेरे पास आंसर्स भी है, मजेदार बात। तो अब उन, उन सारे सॉल्यूशंस को, उन सारे आंसर्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। फाइन। देखिए क्या है, आंसर the following questions पे पहले आते हैं। छोटे छोटे से सुंदर सुंदर से आंसर हैं, याद करने में भी दिक्कत नहीं होती है। तो name the continent in which Amazon basin is located. तो the continent in which Amazon basin is located is known as South America. South America ऊपर नॉर्थ अमेरिका है, तो साउथ अमेरिका हो गया ये। अगला क्या है, what are the crops grown by the people of the Amazon basin. Amazon basin के जो लोग हैं उनके द्वारा कौन सी क्रॉप्स ग्रो की जाती है? तो, अ, टापियोका, ठीक है, pineapple, sweet potato, coffee, maize, cocoa जैसे ये सब क्या है, कैश क्रॉप है। Are the crops grown by people of the Amazon basin, ये मैंने आपको बता दिया। क्लियर है? आगे क्या है, name the birds that you are likely to find in rain forest of Amazon. Amazon rain forest में आपको कौन से बर्ड्स मिल सकते हैं वो पूछा है। ये सारी चीजों को वन मार्क्स में भी पूछी जा सकती है और इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन में भी। डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको, अ, वन वर्ड में आंसर देना है, एक स्टेटमेंट में देना है आंसर, वैसे दे सकते हो आप। तो टोकेंस एंड हमिंग बर्ड, ठीक है, और फिर बर्ड्स, बर्ड ऑफ पैराडाइज, ये सब भी लिख सकते हो आप। तो toucans and humming birds are found in the rain forest of Amazon. तो अमेज़न के रेन फॉरेस्ट में ये वाले पक्षी पाए जाते हैं। What are the major cities located on the river Ganga? Uh, तो what are the major cities? अब आपको देखो सिटीज तो हजारों सिटीज लोकेटेड है, आपको मेजर सिटीज बताना है जो आपकी बुक में दिए कौन कौन सी, जैसे इलाहाबाद है, कानपुर है, वाराणसी है, लखनऊ है, पटना है, कोलकाता है। तो ये सारी रिवर्स जो है, ये सारी सिटीज जो है, तो ये गंगा रिवर के बैंक पे सिचुएटेड है। तो यहाँ पे क्या है, अ, गंगा के घाट हैं, आरतियां होती है, वो सारी चीजें आपने वीडियोस में, मूवीज में देखा होगा। और उसी के साथ साथ में इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये जो सारी सिटीज मैंने बताई आपको, तो ये एंशिएंट सिटी है। एंशिएंट सिटीज मतलब एंशिएंट में ऐसा नहीं कि बहुत पुरानी, लेकिन फिर भी क्या है, रिलेटिवली बहुत पुरानी सिटीज हैं जो, जो क्या है रिवर के आजू बाजू डेवलप हो गई है, सिविलाइजेशन यहां से स्टार्ट हुआ। ठीक है, अब देखिए क्या है, where is one horned rhinoceros found. एक सिंग वाला राइनोसोरस कहां पाया जाता है? तो the one horned rhinoceros is found, ठीक है, is found in Brahmaputra plain. Brahmaputra plain में भी कहां पे? काजीरंगा नेशनल पार्क, ध्यान है आपको मैंने बताया था। तो काजीरंगा नेशनल पार्क में वन हॉर्न राइनोसोरस पाया जाता है। ये तो क्वेश्चन आंसर्स हो गए। अगला क्या है, tick the correct answer, MCQ है, मजेदार चीज होती है। इसमें क्या होता है कि आपको पता है कि ये चार में से ही एक आंसर है, ठीक है, और यहाँ तो तीन ही दिए हैं, तो भैया 33% प्रोबेबिलिटी है आपका आंसर सही जाने की। मैं क्वेश्चन बोलूंगा, आपको भी क्या करना है, मन में आंसर सोचना है। मन में आंसर सोच लोगे, टेलीपैथी के थ्रू हम कनेक्ट हो जाएंगे, मैं समझ जाऊंगा कि आपने सही आंसर दिया है। क्लियर?
चलो तो अब आप भी सोचना मन में, toucans are a type of, ये तो अभी पढ़ा है, बर्ड्स होते हैं, एनिमल्स होते हैं, क्रॉप्स होती हैं। क्रॉप्स होती है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो राइट आंसर इज बर्ड्स, ठीक है। नेक्स्ट क्या है? Manioc is a staple food of, manioc कहां का स्टेपल फूड है? एक और हिंट देता हूं, चलो, कसावास भी कहा जाता है इसे। कहां कहा जाता है? गंगा बेसिन में, अफ्रीका में या फिर अमेज़न में। सोचो जरा, हमने अफ्रीका तो पढ़ा ही नहीं है, तो ये तो देखो हमेशा जरूरी नहीं कि सही आंसर पता हो आपको, ये अगर पता है कि क्या गलत है तो भी काम बन जाएगा। अफ्रीका तो पढ़ा ही नहीं हमने, चलो हटाओ, ठीक है। गंगा बेसिन बचा और अमेज़न बचा है, right answer is Amazon. Clear. आगे क्या है? Kolkata is located on the river, Kolkata किस रिवर पर लोकेटेड है? ठीक है, तो रिवर है जैसे orange river, Hooghly river, Bhagirathi river. तो अब यहां पे आपको ध्यान रखना है, कोलकाता जो है वो हुगली रिवर पे सिचुएटेड है, ठीक है, गंगा रिवर की ट्रिब्यूटरी, तो हुगली रिवर पे वो लोकेटेड है, डिस्ट्रीब्यूटरी सॉरी। फिर आगे क्या है? Deodars and firs are a type of, ये जो पेड़ है, ठीक है, ये पेड़ किस तरह के पेड़ हैं? डेसिडियस ट्री है, श्रब्स हैं या फिर कोनिफेरस ट्री है, ये आपको बताना है। तो ये कोनिफेरस ट्री है। मैंने बताया था आपको, जैसे जैसे आप हाइट पे जाते जाओगे तो पहाड़ों पे जिस तरह का वेजिटेशन देखने को मिलता है वो क्या होता है? कोनिफेरस होता है ऐसे, ठीक है, पहाड़ों पे पहाड़ों की तरह पेड़ पाए जाते हैं। क्लियर। ये कोनिफेरस ट्रीज जो है, तो देवदार, फिर ये सारे पेड़ पाए जाते हैं हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम, इन एरियाज में। These trees are coniferous trees. अब Bengal tiger is found in, Bengal tiger कहां मिलते हैं ये बताओ जरा। माउंटेन्स में मिलते हैं, डेल्टा एरिया में मिलते हैं कि अमेज़न में? देखो मैंने आपको बताया था कि गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है, तो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है वो डेल्टा बनाता है, ठीक है। डेल्टा बनाता मतलब क्या होता है कि ये नदियां हैं दोनों, दो, दोनों नदियां समुद्र में मिलने वाली, तो समुद्र में मिलने से पहले इस तरह से क्या करती है, अपनी ब्रांचेस को फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में क्या कर देती है, स्प्रेड कर देती है। पर ये आपको पहले भी बताया, इस चैप्टर में भी बताया, ठीक है। तो अब क्या होता है, ये डेल्टा जो है यहाँ पे सुंदरबन डेल्टा बनता है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेल्टा बनता है सुंदरबन डेल्टा, और इस डेल्टा में पाया जाता है बंगाल टाइगर, ठीक है। तो बंगाल टाइगर के लिए सही आंसर हो जाएगा डेल्टा एरिया। क्लियर है? So this was all about tick the correct answer. हो गया टिक दी करेक्ट आंसर। आशा करता हूं कि आप सभी लोगों ने भी सही आंसर लगाए होंगे, ठीक है। आगे क्या है, मैच दी फॉलोइंग आ गए। अब मैच दी फॉलोइंग में आपके पास में देखो कितने क्वेश्चन है, पांच। चलो ठीक है, इधर ऑप्शन कितने हैं, सात। दो ऑप्शन क्या है, किसी काम के नहीं है। चलो देखते हैं दो को, मतलब ये दो आंसर आपको ब्लफ करने के लिए कि आप कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। लेकिन ट्रिक क्या है हमारी कि हम सबसे पहले इधर सारी चीजें पढ़ लेंगे। कॉटन टेक्सटाइल है, ठीक है, मलोका है, पिराना है, सिल्कवॉर्म है और काजीरंगा है, ठीक है। अब अगला क्या है, अब अगला अगर देखें हम तो इधर सारे आंसर देख लो। अमेज़न है, ओ सॉरी आसाम है, टेरेस फार्मिंग है, सेरिकल्चर है, स्लैंटिंग रूफ है, गंगा प्लेन है और क्या है, वाराणसी और फिश है, ये सारी चीजें हैं। अब आंसर देख लिए, क्वेश्चन देख लिए हमने, अब जरा मिलाना चालू करते हैं। चलो, जैसे आपको पिराना सबसे पहले समझ आ गया फिश, ये क्योंकि बहुत डरावनी सी दिखाई भी थी मैंने आपको, फ्लैश ईटिंग फिश है, कहां पाई जाती है बताएंगे आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो पिराना हमने फिश में लगा दिया। सिल्क वॉर्म, अब अब सिल्क वॉर्म जो है तो सिल्क वॉर्म कहां पाया जाता है भाई, ये आंसर से जोड़ो जरा, तो सिल्क वॉर्म आसाम में भी मिल सकता है, तो वाराणसी में भी मिलता है, गंगा प्लेन में भी मिल सकता है, लेकिन हमें यह बताना है कि सिल्क वॉर्म के लिए बेस्ट सूटेबल आंसर क्या है, सेरिकल्चर। जब आप सिल्क वॉर्म को पालते हो ना तो rearing of silk worm is known as sericulture. जैसे एग्रीकल्चर होता है तो वैसे आप जब सिल्क बनाते हो तो वो सेरिकल्चर कहलाता है। क्लियर है? अब देखो अगला क्या है, काजीरंगा है, तो आपको पता है कि काजीरंगा तो ब्रह्मपुत्रा प्लेन में है, आसाम में है, ठीक है। अभी पढ़ा था हमने, वहां पे वन हॉर्न्ड राइनोसोरस पाए जाते हैं, तो काजीरंगा हो गया आसाम का। अब बचे दो हैं, मलोका, मलोका मैंने आपको बताया था कुछ अगर ध्यान हो तो, ठीक है। अमेज़न बेसिन में जो घर होते हैं तो वो घर किस तरह के होते हैं, स्लैंटिंग रूफ्स वाले, तो उन्हें क्या कहा जाता है, अपार्टमेंट जो होते हैं मलोका कहा जाता है। अब बचा है कॉटन टेक्सटाइल, ऑप्शन है टेरेस फार्मिंग, काट दो बिल्कुल। टेरेस फार्मिंग में तो हम देखते हैं कि पहाड़ों को काट के पानी को स्टोर करने के लिए बनाया जाता है, तो टेरेस फार्मिंग तो नहीं है। अब बचा क्या, गंगा प्लेन और वाराणसी। तो कॉटन टेक्सटाइल जो है, तो पुरानी सिटीज जो है वाराणसी जैसी, ये सिटीज जब डेवलप हुई है ना, तो यहाँ पे बहुत सारी कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज या फिर लोगों ने अपने घर में बैठ के वीविंग सीख ली, ये डेवलप हुआ था। तो ये सही आंसर है। कॉटन टेक्सटाइल का वाराणसी हो गया, मलोका का हो गया स्लैंटिंग रूफ, पिराना का हो गया फिश, सिल्कवॉर्म का हो गया सेरिकल्चर, काजीरंगा का हो गया आसाम। अभी आप एक चीज सोच रहे होंगे, सर आपने कॉटन टेक्सटाइल फर्स्ट पे था, सबसे लास्ट में क्यों लगाया? देखो कभी-कभी गेस वर्क बहुत ज्यादा जरूरी है। मैं आपको सिखाना चाह रहा हूं कि आपको जरूरी नहीं कि जो सही आंसर है वही पता हो, आप एलिमिनेट करो, एक बोलते हैं ना कि समझदारी भरा गेस करो, तो उससे क्या होगा, उससे आप पहुंच जाओगे नियरेस्ट आंसर तक। तो ये तरीका देखो, कभी भी क्वेश्चन देख के घबराना नहीं है, आधा काम आपका वहीं पे खत्म हो जाता है। अगर आप क्वेश्चन देख के घबराते नहीं हो तो आप मानो कि आप आधा काम तो कर गए हो, आधे नंबर तो आपके पक्के हो गए हैं, क्योंकि आप फेस करते हो। और कॉन्फिडेंस इज एवरीथिंग. अगर आप कॉन्फिडेंटली फेस करोगे, बिलीव मी, ठीक है, कॉन्फिडेंटली अगर फेस करोगे तो आपसे हर प्रश्न बनेगा, ठीक है, हर क्वेश्चन को आप सॉल्व कर सकते हो। आया समझ में? चलो, तो अब हमारा चैप्टर जो है पूरी तरह से कंप्लीट हुआ है। इसे हम देते हैं एक पूर्ण आहुति। पूर्ण आहुति देने से पहले अभी दो क्वेश्चन बच गए हैं, लेकिन क्लियर, तो फिर देते हैं पूर्ण आहुति। रुको, तो the rain forest are depleting, give reasons. आपको रीजन देना है कि रेन फॉरेस्ट फॉरेस्ट जो रेन फॉरेस्ट एरिया है तो वो क्यों डिप्लीट हो रहा है, क्यों खत्म होते चले जा रहा है। आंसर क्या लिखेंगे हम, तो the rain forest are depleting because of developmental activities which destroyed the biological diversity of rainforest through deforestation and hunting. अब क्या हो रहा है कि जैसे हमने देखा रेन फॉरेस्ट अमेज़न बेसिन हो गया, अमेज़न अमेज़न बेसिन में क्या हो रहा है, सब कुछ डिप्लीट होते जा रहा है, खत्म होते जा रहा है। क्यों खत्म हो रहा है, कौन ले जा रहा है वहां से? तो खत्म होने के पीछे जो कारण है ना, वो कारण क्या है कि डेवलपमेंटल एक्टिविटीज, जैसे जैसे डेवलपमेंट फैलते जा रहा है, बढ़ते जा रही है सिटीज वगैरह सब कुछ, तो जब सब कुछ बढ़ रहा है ना, तो उस बढ़ते डेवलपमेंट के चलते क्या हो रहा है, पेड़ काटे जा रहे हैं, हम हंटिंग कर रहे हैं, हम जानवरों को मार रहे हैं, हम हमारे शौक को पूरा कर रहे हैं लेकिन किसी के परिवार को खत्म कर दे रहे हैं, उनका भी परिवार है, ठीक है, शेर है, शेरनी है, उनके बच्चे हैं, सारी चीजें। तो अब क्या हो रहा है कि डेवलपमेंटल एक्टिविटीज के चलते कहीं ना कहीं रेन फॉरेस्ट जो है, रेन फॉरेस्ट का जो वेजिटेशन है, जो वहां की वाइल्ड लाइफ है, वहां का जो कल्चर है, ट्राइब्स को आप बाहर भगा दे रहे हो, ठीक है, किसी दिन आ गए ना घर पे तो सोच लेना फिर। तो इस तरह से क्या है कि ये प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही है, तो the rain forest are depleting. आगे समझ में? फाइन। आगे देखो क्या है, paddy. Paddy is grown in the Ganga Brahmaputra plains. Paddy जो है वो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन्स में ग्रो की जाती है। अब इसका आपको रीजन देना है। रीजन क्या है भैया, पैडी को पानी लगता है, फर्टाइल सॉइल लगती है, दोनों मिल जाती गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में, बस वही लिखना है आपको, ठीक है। तो the Ganga Brahmaputra plain is best suited for paddy cultivation because it requires sufficient water and fertile soil add कर लो, ठीक है, and fertile soil and this region fulfil this condition. तो गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन जो है वहां पे फर्टाइल सॉइल भी है और सफिशिएंट रेनफॉल भी है, पानी भी है, नदी भी है, सारी चीजें हैं। तो इसके चलते क्या ये सारी सिचुएशन गंगा ब्रह्मपुत्रा प्लेन में फुलफिल होती है। और पैडी को भी, पैडी मतलब राइस, राइस को भी यही कंडीशन चाहिए रहती है, तो राइस यहाँ पे खूब आसानी से ग्रो की जा सकती है। आगे समझ में, so this was all about. सारे NCERT सॉल्यूशन जो है हमने डिस्कस कर लिए, जीत गए हम, ठीक है। तो सारे NCERT सॉल्यूशंस हमने डिस्कस कर लिए, क्वेश्चन आंसर्स हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं। क्लियर? अब जब क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट हो गए तो क्या करना है, अब देना है हमें पूर्ण आहुति, स्वाहा। तो ये चैप्टर पूरा कंप्लीट हुआ, थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर्स वाले पार्ट पे भी। I wish you enjoyed the chapter, ठीक है। सारी चीजें आपको समझ में आई है बेहतर तरह से, नहीं समझ आई है तो क्वेश्चन आप डाल सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और एक और इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि magnet brains पे आप जो पढ़ते आ रहे हैं ना, तो सारी क्लासेस क्लास फोर से क्लास ट्वेल्थ इसी तरह से आप पढ़ सकते हैं, अपने जूनियर सीनियर्स को बताइएगा जरूर। फाइन, अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एक नए चैप्टर के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.